कि आप लोगों मेरी आवाज आ रही है कि अलो कि अन्यूट करके बताईए अपनों आपको मेल आ गई मैं अगे इस तरगे हमें कोई प्राबलों नहीं होने वाली, अब आगे से सारा स्टीम लाइन हो जाएगा, तो, अब होगा, आगे होगा, आगे होगा, आगे होगा, दिए हमारा, हमने जो, कल हमने जो किया था, उसको हम आगे बढ़ाएंगे, भात आशिरवात, हमारे एक, हाँ, शीतर, हमारा एक, मेथड है, पढ़ाने का वो है कि, प्रत्ती एक दिन हम एक नए सब्जेक्ट से प्रादम करते हैं, तो, आज मैं आप लोगों के सामने, देखे, जो, बर्ट टाइम एक्टिविकेशन में, जो चीजें नहीं हमें, एफेक्ट करने वाली हैं, जैसे डिकेनेट है, द द्रेशकांण का चुकिए स्पेन बहुत ज्यादा होता है, तो, दूर्मली द्रेशकांण, उन्ही लोगों, उनहीं का द्रेशकांण जो है इफेक्टे होगा, जिनके विद्ट टाइम के अंदर में, डिफरेंस जो है, वो बहुत ज्यादा होगा, फॉर्टि-फाइग मिनि कर रहा है था कि मैं कुछ गैदर कर रहा हूं इंफरिशन ताकि उसका एक मैथटिकल कैल्कुलिशन मेथड भी है जैसे मैं कोशिस कर रहा हूं कि बड़ा इजी आपनों के सामने बना के दिखा सकूँ ताकि आप उसे इस्तमाल कर पाएं नमस्कार जग्दीशनायन साब आपको बुलंदारी मतलब नमस्ते सर्थ कैसे हैं आप सदर प्रणाम गुरू जी बहुत आशिरोद आपको अच्छे दिखिए जो आज हम करने जा रहे हैं वह हम डिकनेट के बारे मां करने जा रहे हैं आप में से कितने लोग रिशकान के विचे में जानते हैं और या जान गए है पिछिक जासर से दशा के टाइम पे और हमारे महां पर चुकी इसमें करने वालों में रविंदर सिंग जी रहे हैं जिन्होंने बहुत मेहनत करके हमारे सारे नोट्स को हिंदी में टासलेट किया है रविंदर साब आप बदाईए द्रेशकान और डिकनेट से आप क्या समझ अन्वूड के लिए रंजा जी नमस्कार रेशकान तो सर्व जो डिग्रीज के उपर है जैसे जीरो से टैन से टैन से ट्वंटी ट्वंटी से सटी इसके उपर डिपेंड करता और इसी से हम इसको डिसाइड करते हैं अगर बौडी पार्ट में तो कहांसे लेंगे अगर उसमें लेंगे तो कैसे लेंगे बहुत अच्छा आपको रगिन सिंग्स आपने बताया दृषकान क्या है हमारी सभी हम चूघरीए पर चलते हैं तो हमारे जितनी भी 12 राशियां हैं कि फिज्जी के स्पैन की प्रत्व राशी एक भाव में पूरी तरह से फिठ होती है तो इसका भाव का जो स्पैन है या उसका जो कार्पेट अरिया आरिया जैसे बिल्डर्स की लेंग्विज में कहते हैं कार्पेट एरिया वह 30-डेडीडी का होगा अब थर्डी डिग्री के उसमें आपका जो ग्रह है वो ग्रह एक सर्टेन डिग्रीज पर बैठा होगा तो इसमें क्या है कि दिरिशकान का मतलब डी थ्री है तो इसमें 30 डिग्री की राज़ी को तीन भागों में बाठ दिया जाता है गीरों से 10 डिग्री पहला दिरिशकान होता है 10 डिग्री से 20 डिग्री दूसरा दिरिशकान होता है और 20 डिग्री से 30 डिग्री तीसरा दिरिशकान होता है कि इसमें इसका जो क्यंक्लेशन है वह अपने आप में बहुत आसान है इस ऐफ एक अगर अगर प्रतं द्रेशकान का है तो उसके ओपर कोई गंणा नहीं होती वह जहां बैठा है जिस ओर Naomi बैटा है है ऊकर आ नंसकार राजर जी तो गर्णा नहीं होती या नहीं होता अगर वह प्रथम देशकान कहा होता है डिकनेट का होता है यानि कि 0 से 10 डिगरी का जिस भी राशी में कोई ग्रेब बैठेगा तो आपने कोई कैल्कॉलेशन या कोई गर्णा नहीं करनी है आपने उसको उसी राशी में जाके पोस्ट करना है पहला नियम आपको समझ माल गया जैसे एक्सेंपल पर एक्सेंपल कि किसी का सपोज मेश राशी के अंदर में सूर्य सपोज 9 डिगरी का है तो यह पहले द्रेशकांड का है तो इसका बतार द्रेशकांड कुणली जब बनेगी तो यह सूर्य कहां पोस्ट होगा मेश में ही पोस्ट होगा इसकी कोई गर्णा नहीं होगी जैनि कोई calculation नहीं हो पर अब आई बात दूसरे द्रेशकान की दूसरा द्रेशकान होता है दस डिग्री से बीस डिग्री का इस दूसरे द्रेशकान में अगर कोई ग्रेब बैठेगा तो अपने से वो पांचवे मूव हो जाएगा फिफ्ट में जाके उसको फोस्त किया जाए तो अब इसके को ले लेते हैं कि किसी व्यक्ति की की कुणडली में सूर्य मेश राज़ी के हैं और वो 11 द्रेशकान के हमें कि अगर वह सूर्य जो मेश राशी में बैठे हैं अगर वह दूसरे द्रेशकांड के हैं और दूसरा द्रेशकांड का जो हुँआए वह दस डिगरी से प्रारंव होके 20 डिगरी पर समापक होता ह। तो वह अपने से पांच हो हो जाएंगे तो यह सूरी कहां चले जाएंगे लिवाम में सिंग में अब इसके बाद आता है तरडेशकान तीसरा जो है वह पीज जीटी से तीज डिग्री के स्पैंका है यानि कि बीस डिग्री और जीरो बन सगनग भी हो गया तो तीसरे देशकांड सब्गमेश में अब यह में चूरी बैठा है यहां सब जला जाएगा Nun कितना आसान है इसका calculation आप बैठे बठाए कर सकते हैं अपने ग्रहों को देखके लेकिन सबसे पहले जो calculation की शुरुवात होती है वो लगन की डिग्री से होती है तो अगर किसी का लगन अगर दस डिग्री के अंदर है तो लगन मूव नहीं होगा उसी लगन का द्रिशकांड बनेगा और अगर लगन की डिग्री अगर उसकी 10 डिग्री से 20 डिग्री के बीच में है पहले वाले में तो कोई घरना नहीं होती वो तो वहीं के वहीं रहेगा अब दूसरे द्रिशकांड का है तो आपने से पांचपा चला जाएगा जानी कि अगर किसी का मेश लगन है त स्धिन्गे होगा है और वुथी मेश लगन के जातक का अगर लगन का 21 दिग्री का है या तो तीसरे द्रिशकांड का है तो उसका जो द्रिशकांड चार्ट बनेगा वह नाइंस से बनेगा फ्रम मेश वसका मतलब धनू का लगन उदित होगा कि इसका मतलब त्रिकोडों से ही उद्धित होते हैं कि कहने का मतलब है तो पहला त्रिकोड कौन सा हुआ छे नंबर का और दूसरा द्रिकोड हुआ दसनेंगे तर्षकान है तो इस तरीके से जो वाईू दसने हैं उनके भी ट्रिकोडों से ही निकलेγा जानी कि अगर वो तीन नंबर का लगन है तो अगर सपोस्पाले द्रिकोड कर दो लगन मूव नहीं होगा मितुन का ही रहेगा और अगर दूसरे द्रेशकांड का है दस से बीस डिगरी का है तो फिर वो साथ नंबर तुला का चला जाएगा और अगर वो तीसरे द्रेशकांड का है यानि कि बीस डिगरी से तीस डिगरी के बीच का लगन है तो वो फिर कुम्बराशी का चला जाएगा कुम्बराशी उद्धित होगी और यही जलतत्तुर में होगा चार आठ और बारा तो अगर यह नियम आपनों को समझ में आ गया हो और किजी को इसमें डाउट हो तो बताए अब अपना देशकान को बोड़ पर काके ने बता सकते ह बोड़ पर काके बताए ना सर ऐसे चलांग है किसने चलांग लगा रहे हैं तो ने मंगला सब अच्छा जग्दीश सब अच्छा जग्दीश ने जी है यह हाँ जी मैं आपको कुंड़ी पर दिखाता हूं यह लिए यह बड़ा सिंपल है यह से अगनी तत्यों की राशिया हुई ने ने मैं दिखा देता हूं तो उसमें आपनों को प्रॉब्लम नहीं होगी एक कुंड़ी में दिखा देता हूं यह देखे मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं स्क्रीन शेयर इससे आपनों को बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा क्योंकि जब तक कि क्लास का हर व्यक्ति नहीं समझ जाएगा तब तक मेरा मुझे साट्स्फेक्शन नहीं होता अब देखे आप लों को यह दिखा ही पड़िये मादर आउस इंदिया तापकी औरसकोप यह 10 मार्च उन्यों से 45 की है एक बच और तीन सेकिंड इनका टाइम अब बड़त है और जो इनका प्लेस अब बड़त है यह आप नोट कर लिजे क्योंकि आपनों को बनाने ना चीए यह अपने कंप्यूटर्स पर क्योंकि इस पर हम लोग फुड़ा काम करेंगे आज यह ग्वालियर की इनकी पैदाईश है मदविदेश की राजा घराने के थे और राजीव गांजी जी के कैबिनेट में मिनिस्टर भी रहें यह आप सभी लोग वाकिफ होंगे मादरा सिंदिया जी थे इनकी सिस्टर काफी लंबे समय तक रही है चीपिनिस्टर वसंदरा अब देखे यह इनका लगन चार्ट है और यह इनका द्रिशकांट चार्ट है तो मैंने आपको क्या बताया कि लगन इनका कितने डिग्री का है जग्दीशनेंस अब दस डिग्री अर्थालेस मिनिट का कि आपको दिख रहा है टेन फॉटी एट कोई बादी हम नीचे देख आर्थालेस मिनिट का होने का मतलब है यह दूसरे देशकांट का है अगर यह पहले देशकांट का होता सब्सक्राइब दस डिग्री का यह होता यह तो फिर इनका द्रेशकांट चार्ट किस से बनता इसी से बनता रिक्षिक से तो कि उसमें फिर गर्णा नहीं होती उसमें क और जो ड्रेशकाण व्यक्तिका है जो लगन का लगन व्यक्तिका है वही द्रेशकाण बन जाता है आठ नंबर का ही लेकिन इनका चुबी सगिंड ड्रेशकाण का है तो अपने से 5 मूव होगा है यहां से आप करूण कीजिए 1-2-3-4-5 तो आप देखिए क्या 12 नंबर से इन आपको जो है दूसरे चाट पर भी आपको दिखातों से आपको अन्दाजा और जाता है अन्दाजा जाएगा कुछ के लोगिए नहीं के लिए नहीं के लिए नहीं के लोगिए यह आपके सामने स्क्रीन शेयर कर रहा हूं है दूसरी हरस्पोप है यह हमारे दुवाजी के लड़के की है एस चंद्रा भी लिखा हुआ है इनका नाम यह जग्दीस नहीं साब इनका देखिए इनका लगन कितने डिग्री का है पांच डिग्री पच्चेस मिनट का है आप देख पा रहे हैं क्या पांच डिग्री पच्चेस मिनट का यह देखिए असेंडेंट लिखा है जग्दीस नहीं साब अब अन्मूट कीजें पांच डिग्री पच्चेस मिनट पैतालिस सेंड लिखा है ना दिख रहा है आपको असेंडेंट एस की आगे लिखा है पांच पच्चेस पांच पच्चेस तो यह पहले दिरिश्का यह पांच पच्च पॉटीफाइब इस नहीं से लिखान देंगे यह इनका नीचे दिरिश्कान चार्ट है आप दिरिश्कान देख रहे हैं इनका दिरिश्कान किससे बना जो इनका लगा प्रत्म दिरिश्कान का एक्जम्पल आपके सामने है पहले दिरिश्कान में अगर होगा तो जो लगन पर डिग्री होगी अगर दस डिग्री से कम है तो कोई जर्णा कोई कैल्कुलेशन नहीं होगी और लगन का जो लगन की राशी है वही राशी दिरिश्कान में उद्ध होगी कि यह क्लियर हो गया सर कि इस नहीं होती है जो लगन होगा जिस साइन का होगा उसी साइन को आप द्रेशकार्ण में लगन पे पोस्ट करेंगे जी ऑटीटीटीटीटीटीक अगया करेक्ट नओं ग्रभ ले लिजे आंधे से यह यह इनका डियें जो दूखे कंँ साइवत रेसकान का ए चनी तसरे द्रेशकार्ण का जो शनी है वो कहां मूब होगा अपने सर्फ वन टू फ्री फोर फाइट यानि कि कहां पोस्ट हुआ कुंबराजी में तो आप देखे शनी कुंबराजी में हो गया अब मंगल को आप देखे मंगल पहले द्रिशकांड का है दो डिगरी 24 मिनिट का तो इसमें कोई गर्णा नहीं होती है तो मंगल इनका नौ महीं जाके बैठेगा दनू में जे राहू इनका देखे 27 डिगरी और 10 मिनिट का है इसका मतलब तीसरे द्रिशकांड का है तो यह अपने से नाइंथ मूब हो जाएगा तो इसके सामने साथ text knot लौत घराँ इनके लघन पे आ गया रेशकांड के जी जी अब आप इसके बाद । इनका देखे 18 डिगरी यह जो के दूसरे यह intensive Living important according to dress on according to the degrees they have a degree in the horoscope तो पांच घर आगे जाएगा और थार्ड में है तो नाइन गर आगे चला जाएगा नाइन गर आगे आप बोलेंगे ना तो थोड़ा इन नाइन को काउंट करके दस में उठा लिजाएंगे उसे अगर वह से तो आपने सब फांच वह में चला जाएगा तो उसमें अब जैसे ग्जांपल लिजेब चंदमा का चंदमा कि अप्टराइब भी टिगिरी का मतल्ब दूसरे जमाल का है दस से वीज बीज रिगिन जमें तुशका अपने से पांची का है या हो गया वान टू थ्री फोर फाइट यारी कि मिठुन में जाएगा इसी परकार ते मरकरी इनका लीज यह बीज जापेस्ट मिनट का है तुश तुला में चला गया मरकरी इनका बुद्धिन का तुला में आ गया सूरी देखें इनका 17 डिए 50 पनट का है जो दूसरे दिश्कान का है तो अपने से पंचम में जाएगा पंचम में जाएगा तो पंचम कौन सा वह वा वन टू जी पूर फाइब करक राची तो आप देखें सूरी इनका करक में आ गया अब गुरू 27 डिगरी का है मतलब गुरू इनका तीसरे दिरिश्कान का है तो गुरू यहां से नई चला जाएगा इसके जामने वाला साथ आठ नो तो कहां गया गुरू मकर में अब अब यूं समझ लीजे कि ये बड़ा दिरिश्कान का जो क्लकुलेशन है वो इतना एजि है कि आप ना बैठे-बठाए आप उसका क्लकुलेशन कर सकते हैं आपको ये मालूम है कि दिरिश्कान में जो मोमेंट है वो राशीगत मोमेंट जो है एक पांच-9 में होना है क्या तो 1st में होगा, पहले द्रेशकान का होगा, तो वहीं कभाई ही होगा, 2nd का होगा, तो अपने से पाउं पाँच में में चला जाएगा, 3rd का होगा, तो अपने से 9th में चला जाएगा, और द्रेशकान का कैल्कुलेशन इसना easy है, तो एक दिरेशकान दस दिरेशकान पहला दिरेशकान, दस से बीस दिरेशकान, और बीस से तीस दिरेशकान, ठीक है, अच्छाए। नव डिके प्लिशिन पार्ट अनल तुवर्टी सब समझ में आ गया अन्मूट करके बदाई है आप तो मैंटमेटिकल विजाड विजड है आप तो फिजर्स में यही डिल करते हैं तो आपको आगया होगा पॉस्ट इमें इसे इसे अधी कि अधिए अधिए इनी टौट इन इनिवन्स माइड सरे कांटिंग जो इवाइव दिवन की राशी से होगी न इवन की राशी से कांटिंग आद जाकर देंगे आप पोस्त कर देंगे पहले सबसे बला लगन को बनाएंगे तो लगन तो रजन वही रहेगा, द्रेशकान जो का दीबन का लगन है, क्योंकि गी कैल्कुलेशन नहीं होगी, अगर वो लगन जो का दूसरे द्रेशकान का है, 10-20 का, तो अपने स्टेर पांच का चला जाएगा, यानि कि द्रिकोर्ण में चला जाएगा, पंचम में, और उसके बाद अगर वो तीसरे दरिशकान का होगा 20 से 30 डिग्री के बीच में तो वो नवम त्रिकोर्ड में चला जाएगा यानि कहने का मतलब है कि दो दरिशकान बनता है वो त्रिकोर्डों से बनता है अब चुकि त्रिकोर्ड जो है कुंडली के बात को यूँ समझेगा कि ये फुरा जोतेश जो है रिश्यों ने बहुत ही आसान बना के लिखा है क्यों दरिशकान से आप भावों का बल और ग्रहों का बल देखते हैं अभी स्विलिंग बाली बात करेंगे अब देखते हैं आपका साहस आपकी विल पावर आपकी ब्रेवरी आपका अग्रसिवनेस आपका करेज आपकी स्पोर्ट्स आपका लेखन आपकी पर्फर्मिंग आपकी सिबलिंग्स इसके अलावार थर्ड होस से any kind of fear and phobia that you carry वो सारी की सारी चीज़ हैं तीसरे हाउस से जो आती हैं या आपके नेबर्स या आपका जगड़ा करना quarrelson होना या आपका बहुत दुस्ताना रिवाज होना वो सारी की सारी चीज़ हैं उसका extension होने की वज़ा से ये द्रेशकान चार्ट आपको इतनी सब चीज़ें आपको बताता है अब चुकि तीसरा हाउस जो है वो अस्टम से अस्टम हो जाता है तो वो death के modes को बताता है mode of death ये आदमी की जो death होगी वो किस दशा में होगी किस गती में होगी गती का मतलब है कि वो जो death उसकी होगी वो death peaceful होगी या वो accidental होगी या suicidal होगी तो द्रेशकान चार्ट जो है चुकि एक्स्टेंशन है third house का और third house जो है भावाद भावम न्याई के अंसर अस्टम से अस्टम हो जाने की वज़ा थे आप लोगों को कितने लोगों को भावाद भावम न्याई का नियम नहीं मालूम है एक बार हाथ ख़़ा करें तो मैं समझाओं को कि कोई देखी मेरे साथ के ना बड़ा दोस्ता दोस्ताने का रिवाज है यह दोस्ती अब नहीं चूटेगी शूले का गाना था ना तो आप लोगों को आप भी सौझे कि आपको मेरे साथ में आपको एक मित्रवत गुरू मिला है और आपको बिल्कुल चरवाने की जरूरत नहीं है उसका एक कारण है कि मुझे ऐसे स्टूडेंट बड़े प्रे होते हैं जिने कुछ नहीं मालूम होत क्योंकि अगर आप मेरी उटिलीटी खतम हो जाती है मेरी वैल्यू खतम हो जाती है तो अगर आप में से किसी को नहीं मालूम है तो आप समझें कि आप you are doing a favor to me to make me feel from inside that I am of some value to this class कि इतने लोगे हाथ खड़ा कर दिया very good very good तो अब मैं समझ यह हूं भावात भावम न्याए यह लॉज हो है यह किस तरह का लॉज है मैं आपको कुली में समझाता हूं कि एक काम करते हैं कि तुली जो है किसी दबंग आदमी की मिनाते हैं कि मोरी को इतना लिए सब्सक्राइब कर दो कि दबंग आदियों में सर नोशकार आद को बसक्राइब कर दें हैं आप जितना डिस्टेंज है लगन से अगर उस भाव से उतना ही आगे काउंट कर लें तो पिछले भ्याव को न्याय देता है यानि पिछले भ्याव के बारे में बताता है अब देखे धन का भाव है यह मन साब इतर जरा थोड़ा सा तवज़ो चाहूंगा इश्ट्रा माव हर यह यह कितना ऑगे है दो वण अनट उ तो इस से उतना ही पूर ना चल जाए वन पूर्झ हो गया सेंट को क्वालीफाइब करेगा उसके न्याय संगत करेगा इसी और देखे जो थर्ड तर वास है का है मेहनत का है परफॉर्मिंग आर्ट्स का है यह सारी चीजह धंद पैदा करती है राइटिंग वक का है जिन्हों ने राइटिंग कर दी आद देखे डिस्कवरी फिंडिया नहरु जी ने लिख दी तो आज राहुल गाधी को भी उसकी रॉयल्टी आती है कि मेरे साथ में क्या हुआ है कि मेरे साथ कई पुस्टक लिखने का सामान मुझूद है लेकिन उसकी बाइंडिंग नहीं हो रही है कि अब उसको बस थोड़ा सा इंडेक्सिंग करकर उसकी बाइंडिंग करनी है ताकि रोयल्टी क्रियेट हो तके बच्चों के लिए तो आप देखिए ये धन का भाव है वेल्ट का भाव है जो थर्ड हाउस होता है वो इस भाव को नहाय संगत देता है इस वैसे थर्ड हाउस से आप देखिए आप कि आप अपने और्गनाइजेशन में ही आप घुम के देख लिए जो आपका कली जो आपका सबार्डिनेट य अब वो जिन्दगी के अंदर उचाईयों पे पहुंचा अपनी मेहनत की वज़ा से और चुकि जो थर्ड हाउस है वो पंचम का लाब का भाव है तो इसका मतलब वो क्रेटिव भी था और पंचम भाव मैनेजमेंट का है तो मैनेजमेंट में डेक्स्टरस था डेक्स्टरस का मतलब होता स्किल्ट तो इसलिए वो आगे बढ़ता चला गया अब आप इसको छोड़के आप उन पर आजाईए यह ने बड़ा केकवाक मिला है धनका वो जैसे परफॉर्मिंग आर्ट्स यहां से आती है अगर कोई सिंगर है या कोई मिजिक डिरेक्टर है या लिरिक्स ल या परफॉर्मिंग आर्ट्स में अच्छा किया है तो आप एक बात देखिए कि वो टैलेंट भी उनकी इसी धर्ड हॉट से आती है कि उनके पंचम जो क्रेटिव भाव है उसका इलाव है तो फिर उनको धन गिलाता है तो धन तो तरीके से आता है तीन तरीके से आता है पह है वसियत का बहु है और अस्टम से यह ऐस्टम हो जाता है आप देखिए यहां से काउंट करेंगे तो यह एट साफ हो है तो यहां से अस्टम से आता हो गया तीसरा हॉट तो अस्टम भाव से चुकि वसीयत आती है तो तीसरा जो मोड आफ मनी टू दू पीपल है ताट कंज भाई दी एर्थ हॉस और एंड थर्ड हॉस तो वसीयत चुकि यहां से आती है तो तीसरा मोड ड़क्टर विनेशील जो है बड़े स्थब्द हो के देख रहे हैं क्या बात है जोक्साब थर्ड से वसीयत नहीं आईगी वसीयत की बात आई तो तो आपने विल्कुल लाल भुजकर की तरह से आपने एकदम यह सोचना चुरू कर दिया कि लंदन की कॉंसे टावर में नूंगा अच्छा देखे बार्राल भावद भावन नयाय का मतलब होता है जो भी भाव जितना लगन से आगे गया है उतना ही अगर हम आगे काउंट लें तो जो नेक्स भाव आता है वो पिछले भाव का माइक्रो एनालिसिस करता है यानि कि उसको न्याय देता है भावाद भावम न्याय अब जैसे कहने का मतलब यह है पंचम भाव आपके संतान का है लगन से कितना आगे है पाँच वान टू थ्री पॉर फाइट यहां से अगर आप पाँच गिन लें तो नाइं था उस भाग्य भाग्यभाव का जो extension होता है जाकि नौमाशा के रूप में यह चुकि भाग्य का फॉर्चून का एक्स्टेंशन है इसलिए नकेवल यह पप्तिं के बारे हो बताता है एक अच्छी संतान के मिलने के बारे हो बताता है एक संतान की education को बताता है मैं कई बार कुनलिया देख आता है और वह आगे पढ़ने लगते हैं और जादा अच्छी स्टडी करने लगते हैं अब जासे डॉक्टर विनेशील का वेटा और आक्सपोर्ड कैम्रेज वगर में जा रहा है तो अभी इनका 9000 एक्टिव चल रहा है पंचम तो चली रहा है लेकिन पंचम से पंचम ना लॉट के अंदर में जो पर्मूटेशन कंगिनेशन उनको मत भूलियेगा एक टिये हैं तो उसका लॉड है लॉड के उपर सबस्तर बड़ा दार दो मदार है कोई गंचा को कराने का लॉर्ड जिस कंजंशन में है उस कंजंशन प्लैनेट के पास भी दारोमदार है क्योंकि लॉर्ड के साथ बैठा है आप अपने दोस्त के साथ बैठे हूं तो आप दोस्ते कहेंगे यार तुम खाली हाथ आगे जाओ कुछ चिप्स खरीद के लिए आओ तो भागा जाएगा अधिक लेके आ जाएगा है कि नि इस थान गुरु जी आपने बताया थान इस्टिव शेंच या इस थान इस्टिव शेंच अब इंग्लेंड में आप जोतिश करेंगे उसमें संस्क्राइब आप करेंगे जोतिश तो लोग तो मतलब धंग रह जाएंगे और आपने मृत्य क्यूंकि उसमें भी अगर यह लगा दिया किसी में भी आप लगा सकते हैं यह तो कौन सा ब्रिटिंस ने समझना है कि कहां फिट हो रहा है वो तो भावाई करेंगे तर भवात भावम में एक विशेश चीज़ दिखती है कि जो भी समसंख्या का भाव है जैसे दो चार छे आठ दस बारत यह भवात भावम न्याय में किसी को भी किसी को भी न्याय नहीं देता है जिटने भी जितने भी न्याय देने वाले भाव है वह विशम गया के भाव एक तो इसको कुछ हम लोग इससे डेसिपर कर सकते हैं क्या कि एक देए कि ये कुंड़ी बंती है ना वह और ठीट वैसे करते है जैसे अब देखें मेरे यह संसंख्या है विशम आ गई पर सब आ गई तो डिफॉल्ट है कुम्ले का डिफॉल्ट है विच्ञतु अप शितुर्थ है लगन से कितनाई तो उससे अगर आप अगर आप करेंगे तो माता यहां पे भी बैठना चाहती है तभी माता में और पक्ती में जो है तक्रार हो जाता है यह लॉजिक सही है तो यह कहना कि इसे विशम वाले ही देते हैं यह भी गलत अप्रजाप शुद आपके सामने की बात है आप देखिए यह आप जैसे आपका जो पिता का भाव है पिता के भाव पे तो सम्सम लग रहा है इसलिए आप देखते हैं कि पिता थोड़ा दोसाहिल होते हैं कि यह अउस्ट संक्या है यह लगम से लगन से बसeg करें एकंव तो कोई करीगे तो कांगा यह जायेगा शुँद दोनों 2 था mom 12th house किसी भाव का भवाव नहीं बनता है नहीं आसा नहीं है यह यह आपना मुझे मेरे परस्टनल पे अगर आपके पास में कोई प्रामानिक बुक होए नहीं सर प्रताप जी बिल्कुल सही कह रहे हैं तो अम लुग सही नेंगे 1357911 यह आएगा क्या से आप मालनीक यह लगात कर रहे हैं एक एक बार में बोले एक एक मुझे जो बात कर रहे हैं मैं समझने की कोशिद करूँ एक पर टुके मालनीक यह पहले आ उसका वह कर रहे हैं भवत बवान तो वह तो फस्टा उसी रहा है जब सेकेंड पर आया आप उसरे से दूसरा अब बेशक्स अब कोई भी ले लीजे चाहिए ठटाई ले लिए अब आप एक एक करके जलिए थर्ट पर आप जले लें तो वह पांच नमबर आया तो थाम आ गिया ने विशम है और विशम है सर और है और है पांच नमबर और है ना सर एक मद्यार सर वराशी की बात नहीं अब करें हाउस नमबर की बात करें है तो इस तरीके से कहना ज्यादा उचत है कि वह हैसे की बात करें और जो आएंगे वह उस तरीके से आएंगे तुकि एक जो दो नंबर है दो नंबर का तीन हो गया और तीन नंबर का हो गया पांच पांच नंबर का हो गया नाइंड वो हमेशा और यह आ रहा है तो हो तो मैं आपको एक बात यह कहना चाहता हूं कि इसके अंदर राशी की जो अपनी importance है ना जो justification है वो भारा houses नहीं दे रहे हैं आप मेरी बात को यूं समझेगा मैं आपको दिखाता हूं कि कुंड़ी तो आपको समझ में आएगा कि भावाद भावाम नयाय में जो houses हैं वो justify नहीं करते यानि आप यह समझें कि तीसरे का अगर तीसरा आगे चले हम पंचम आ गया तो यह नहीं है कि तीसरा भाव जो रोक की शुरुवात का भाव है जगड़े का भाव है नेबर्स का भाव है क्वेरल का भाव है आपके उसका भाव है पंचम भाव तो बहुत ही कोमल है संतान का है में कोई भी पंचम भाव कीुश अपनी पूरी है वह कुरम के प्र हराब उसमें कोमी गाली उसका है प्रभाव करता है वह इसको न्याए दे आप इसमें घृट expensive mówi वह फाली मत लगए और रहे हैं कि यूआ रहे हैं कि उसे ूऊ-॔र भाव नयाए नहीं होता थी सर्क को a pandemic पंचम की राशी पर करता है तो थर्ड हाउस पर त्रीशडाय नहीं होता तर्वे त्रिकोण नेतारू ग्रहा शुप फल प्रदा तो त्रिकोणों के स्वामी जो हैं हमेशा शुप फल को देने वाले होते और पतिय है त्रीशडाय नाम यदा पाथ फल प्रदा आप एक ऐसा कोशित कर रहे हैं जो कि नियम बेसीकली उसकी इस्पाइन आप दी अस्ट्रोलजी पर हिट कर रहा है अगर आप थर्ड को अगर आप संतक्ष्ट कह दें पंचम भाव से तो जो थर्ड हाउस है वो त्रीशडाय का भाव है यानि पतिय है त्रीशडाय नाम यदा पाथ फल ऑपो को देने वाला है और पंचम भाव जो है सरवे ट्रिकोंड नितारो। ग्रहा शोपल प्रता उता हमेशा शोपल को देने वाला है तो आप कहां से उसको से आप अटाज कर रहे हैं जर्स बिकाश संबडी जोस्क्त समबडी नोस मैं दॉसमेडिक्स और अरिसमेडिक डा पढ़ने वाले influences वो उस पिछले वाले भाव को नियाय संगत देते हैं थर्ड हाउस को एक पहले भूब पहले जब तक वो समझे थार्ड हाउस कभी भी डिकोंड से जस्टिफाइं नहीं होता है क्योंकि त्रिकोंड के जो भाव होते हैं अत्यांत शुबकारी होते हैं कुंडली के अंदर और अगर थर्ड के वारे माधर आपने समझना है तो आप समझें कि एग्रेशन फिप्थ हाउस आपके दिमाग का है अग्रेशन आपके दिमाग की चीज है there is no other difference between two people both the persons are going to be exactly identical unless कि फिफ्थ हाउस में कोई मैलेफिक ना बैठाओ अगर मैलेफिक बैठेगा तभी वो थर्ड हाउस के purity को impurify करेगा जो थर्ड हाउस है वो डुसाइल है यानि creativity का भी है साहस का भी है लेकिन वो जगडे का भी है लेकिन आप एक बात हुजाई कि जगडा कौन सा प्लानेट कराता है जो दिमाग में बैठावा जो आपका ग्रह है मंगल जैसा ग्रह है अडियल श्यानी जैसा ग्रह है वो ही तो जगडा कराएगा यानि उसमें बैठी जो राशी है और उसमें बैठावा जो ग्रह है वो उसक इस प्रकार से परिवर्तित होकर उस व्यक्ति के जीवन के अंदर एक्स्प्रस होने जा रहे हैं अब रभींदर साब ने जो बोला मैं इसको बताता हूं यह देखिए इनका यह थर्ड आउस है और यह फिफ्ट आउस उसको जत्रिपाई कर रहा है क्यों क्यों कि लगन से तीन मूब्ड है और इससे अगर हम त्रीन मूब्ड करें तो पंचमभाव आता है अब आप देखें यह इसमें प्लैनेट कौन सा है मंगल है जो कि युद्धा है शनी है जो कि थोड़ा प्यादा है या यह सबस्थिए शनी एक अडियल ग्रह माना जाता है क्योंकि शनी जो है व बुद्ध नीच का होके बैठावा है नीच का बुद्ध है उसका नीच भंग किस से है चंद्रमा से है चंद्रमा से चौते में बैठी है कोई भी नीच का ग्रह है अगर चंद्रमा से चौते में बैठेगा केंद्र में बैठेगा तो उसका नीच भंग उसका सौतय हो जाए बुद्री का प्लैनेट है वे निजवंग हो जाने की वैसे क्या है ये पूरा टरंडराउंड हो गया अब ये बहुत ही बुद्धिमान बनाएगा और कोई भी इंटलिएंट मना देगा इस व्यक्ति को और यह को रहां सम्नी मनाएगा इस व्यक्ति को कभी भी पुब्लिक के प्भूविक ली जगड़ा कर रहे होते हैं पीछ इक बार में वह देख रहा था बुल्गारिया पता नहीं कहां थी वह पर्लिमेंट कि लोग जो हैं एक उसके सामने युगसलाव गया या बुल्गारिया कहे वो लोग आपस में इसमें टी वी प्रोग्राम में आए वे थे उड़ा के उन्होंने एक दूसरे पर कुर्सिया मानना शुरू कर दिया पटक पटक के वहीं मानना शुरू कर दिया तो उस तरह का जो पुब्लिक स्पेट कॉन सा प्लेंट देता है इसको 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 ज्याय संगत दे रहा है तो वह व्यक्ति की प्रकर्ति में संभीता लिक्या आएगा जाता है और वैसे भी आप लोग जोतिश्चिव जातियों को मालूम है कि ये जो बुद्ध है ये ये बुद्ध जो होता है अगर ये अलोन है और इन कंजंशन विद दी शुब प्लैनेट से तो शुब बुद्ध हो गया अगर ये मेलिफिक्स के साथ बैटा है तो मेलिफिक हो गया अलोन हो या शुब ग्रहों के साथ में हो तो ये शुब ग्रह हो गया अब ये बुद्ध जैसा ग्रह अगर शुब हो गया तो थर्ड आउस से एक तो सिब्लिंग्स देदेगा और सिब्लिंग्स को तरक्की देदेगा और दूसरा वो एक व्यक्ति को जो सोच देगा वो सोच नहीं देगा पब्लिक ली कि नेवर्स नेवरूट में जगडा कर ले रूड रेच कर ले ऐसी को घटना कर ले जसमा की मंगल उच्छ का जरूर है लेकिन ये मंगल की अपनी प्रकर्तितों सेनापती जगडा करने की लेकिन चुकि इसको ये कर रहा है तो इसके भावों को परि हम अनालसद नहीं करें कुंड़ी तुई में बात नहीं है कि और भी खुड़ा एक्जामपल देके कि भी चटे से चटा है लेवें थाउस कैसे उसको मतलब रोगरन शत्रू को वह कर रहा है ना बताता हूं वह भी आपको बतांगा जैसे अब आपने बताया चंद्रमा से ज कि अपने आप में पूरा 45 मिनट का एक टॉपिक है निजवंग राजयोग का मैं एक परिनेंट वे में, रेलेमेंट वे में मैं आपको बता दिया कि इसका जो भी नीज का गर चंद्मा से केंद्र में होता एक चार साथ दस तो वह उसका सोता है उसका नीजवंग हो जाता है कि इसका जो राशी का स्वामी है अगर वह चंदमा से केंदमें होगा तो नीजभग हो जाएगा इसका उच्च является सुक्र अगर चंदमा से केंदमें होता ही केंदमें नहीं है पंचम में अगर ऐइं बेटा होता तो नीजभग होजाता मैं नीजभग पर Celebration में बात बोलाहा राशी है और उसके राशी की अपनी प्रकरती और इसके अलाबा ये हुमिन राशी आ गई यहां पे उसकी राशी की अपनी प्रकरती है उसके द्वारा उसमें बैठे वे ग्रह के द्वारा उस ग्रह पर पढ़ने वाले इंफ्लेंसेस के द्वारा इस भाव को न्याज देगा आप मंगल सापने पुछा कि चटे भाव का स्वामी है अगर चटे से चटा चला जाए चटा भाव यहां पर है मंगल का भेश सबसे पहले बात आपको यह होगी च्छटा भाव लगन से च्छटा है तो च्छटे भाव से आगे च्छे अगर जोड़ लिया जाए तो 11 जो है वो च्छटे को जस्टिफाई करता है यानि उसको कौलिफाई करता है तो आप यह कहिए कि जो च्छटा भाव है वो रिकवरी का भाव है यह डिजीजस का भाव है आदमी रिकवरी अगर ना हो तो आदमी सकम करता है डिजीजस में आप इस बात को मानते हैं आदमी कब उसकी डेथ होती है जब वो डिजीज होती है और डिजीज में वो रिकवर न सबसंदायर है और उसी तरी कि आपके स्कील सेट सें तिये आपकी रिकवरी कराता है कियानि उनीचीजों को जैसे रहा है की तो निगल को बताए एक ऑर चेख और चुछ और लेकर नहीं होता इता है जुछ बाव मतलब हो इनक तो चटबया हैर मारत तो इनको एक डिजीज बॉडी देता इसी प्रकार से जो डिफिकल्टीज है अब जो प्लैनेट है वो शुप ग्रैड इफिकल्टीज तो वो यह लेक्ड़ाएगा गुरू और यह लेक्ड़ाएगा और बुद्ध अपनी राशी को जो कर रहा है इसका उन्हीं सब्जेक्स को आगे क्वालिफाई करता है कि इस आदमी को डिफकल्टी मिलेंगी तो डिफकल्टी से बाहर आपाएगा के नहीं आपाएगा कि यह बहुन को जिस्चेवाई करता है यह दून्हाय क्या दे रहा है उन्हाय दे रहा है यह जो वह दूर ही है यहाँ पर उगणी अगर बैटा हो और कि सी आदी को डोग हो जाए तो मैकल स्तों रोग से बाहर नहीं रिकलने देगा उसे और रुकल्ड मना देगा यह अब तो पहली बात तो यह है, it has nothing to do with the mathematics, the mathematical part is only this much, कि वो लगन से जतना move होता है कोई भाव, उत्रहीं आगे अगर count को लिया जाए, तो अगला जो भाव आता है, वो पिछले भाव को संगत, नाय संगत बातें उसके बारे में बताता है, कि वो भाव से आने वाली जो चीज़े हैं, वो कितनी खराब होंगी, या कितनी वो सुदर जाएं, बेसिकली उस भाव का आरूर देख रहे हैं, नहीं, नहीं, लगन के तथर्ट देख रहे हैं, आरूर नहीं देख रहे हैं, अब आपने एन नया टॉबिक चड़ दिया, किया होता है कोई भी मैं अपने अरूर बोल दिया तहुं आपको बतायता हूं कि ये कंद के भावों पर रूंप नियम डिफरंट होता है क्या नियम होता आपको मालूम है के तो उसे इकमेट सुन लीज़े अपने से दसवा अपने इसमें एगर वहाँ लगन पे बैठेगा य लगन ही हो गया लेकिन आरूड में क्या होगा कि जो ना चला जाए yam और लगन पर बेटेका में और बेटेगा और चौते में पटेगा तो चौते में आजाएगा और अरूर के जो नियम होते हैं बुर्शे होते हैं और जो इसके नीयम है वो डिपरेफेंट होते हैं, आरूर आप मेरी जो है दालश क्राइब इंछे सीजड़ों से इक नोड जी यह तें spider-oup दिया थे उनको आप पर दी जगा एक बार और क्योंकि हमारे पास नहीं होगा कि अरूर के बारे में अगर हम अगर मौका लगे तो अगर समझ हुआ तो बात करेंगे तेकिन अगर आप लोग कितना उज्ञानी की कोशिस करेंगे तो अरूर क्या हो पाएगा कि अरूर के अरूर को कुछ पहले हैं जा जा अरूर करवा चबार रूर हो चुका सर गुरू जी नहीं मैं भी घरा चुका हूं इस जो मैंने आपको नगेरेज्ट वाला वाला टॉपिक हैंडल किया था नमांच में तो उसमें मैंने आपको आरूर बनाना सिखाया था अच्छा अब आप देखिए अब बैराल केने का मतलब यह है कि जो मैं आपनों को बताना चाहरा हूँ उस पे आप मुझे आप आने दीगे पहली बात यह है कि अब पहली अब फिर यह बात आपको समझ में आ गई कि यह थर्ड आउस का एक्स्टेंशन है और चुकि यह जितने भी डिविजनल चार्ट से हैं वो एक भोग के भाव है भोग का मतलब है हमारे प्रारप्स से संबंदित हैं और भोग के भाव का मतलब है जो गेंस हमेह मिलते हैं लाइफ के अंदर उनके भाव होते हैं जंदाजी मैं आपर बशाता हम इंकमेटए वो वो यह हमें बताते हैं यहां से थर्ड आउस का लाप कौन सा उसा हुआ प्रथम भाव प्रतम भाव क्या है लगन है क्योंकि त्रिकोन भी है और केंद्र भी है प्रतम भाव क्या है प्रतम भाव ही आपके जिंदगी का पूरी धुरी है आपकी जो लगन का भाव है इसलिए कहा जाता है कि लगन का भाव इतना स्ट्रॉंग होता है कि जो ग्रह लगन पे बैठता है वो भी powerful हो जाता है और लगन का स्वामी जिस भाव पे देखता है अथवा लगन का स्वामी लगना लॉड जिस भाव पे बैठता है या जिस ग्रह के साथ तंजन्द होता है वो ऐसा टमकाड है कि उन तीनों का अच्छा दटा है तो यह चुक्री लगन के बारे में घ्रेशकांट जो है लगन क्या है लगन का एक खलित है यह उसका प्रारब्द है इसलिए चार्ट होता है वो इतना महत्मूर्ण होता है कि वो आपके लगन की कम्यां और अच्छाई़यों को भी बताता है यानि कहने का मतलब है लगन के आधिनस्त ग्यारा भाव और हैं वो तो बारा के बारा भाव जितने भी है उनमें लगन ही सुप्रीम है तो इसलिए वो ग्रहों का बलाबल और भावों का बलाबल भी बताता है जब अब जब भी आप द्रिशकांट चार्ट को और चुकि ये त त्रिकोनों से निकलता है लगन के और त्रिकोन हमारे जो है कॉलंस है यानि आपकी कुंड़ी कितनी पारकुल है त्रिकोन बताते हैं तो इसलिए त्रिकोनों से होने की वजह से ये लगन का त्रिकोनों से निकलने वाला ये द्रेशकांट डिकेनेट जिसे डिकेनेट भी ब बताते हैं केंद्र बल्द बताते हैं का उपने इस टॉप्ट गढ़ा दी आ तो संटेंस में ढिफ्रेंट सर्थ है कि यह से और सुटे शुटे चुटे और सुटे होते हैं वो इंग्लिश लेंग्विज जो चेंज़ कर देते हैं कैसे I want something I am in want of something तो एक परक हो गया ना कि मैं कुछी चाहता हूं और I am in want of something का मतलब हो गया आपके एक proposition लगा देने से ये क्या बन गया कि मैं मुझे किसी चीच कामी है भाशा का इसे प्यूप करते हैं तो उसमें if you're very careful पेंडर जो बन बताता है नो केंडर भल ग्रहों का वली की निदी पम Rider के लिए जब आप एक बास बताईए कि आपका कॉमन सेंस और आपको कह रहा है कि एक सिंपल सी बात है अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाये तो डॉक्टर से वो कहा बेट में धर्द पेट को देखेगा। अब अपने साथ में यह तो नहीं करेगा ना कि कि आपके साथ महाब पैट भी जुरू करता हुप तो तो पैट की नव्स देखना जुरू करते हैं तो इसका लाव हो गया वो दी नहीं हमने भूगना है नहीं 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 दोनों अलग-अलग चीज़े होई अब आप ऐसे मानने लगें करको आप ये तो आप बिल्कुल अब बाव मैंदेटिक्स में चले गए आपने अब मानने फिर आप कहें कि जतने चात्रे हैं यह मान सकते हैं कि सबका जैंडर मेल है फिर मैं आप ते क्या काऊंगा याप विनेशील्द आप जो है एक दम संपर किए विनेशील्द डॉक्टर मिनेशील हमारे साइटर इस्टर मित्र साहब कहना है कि जितने चात्र हैं आपके गुरुदी वे सारे मिधावी हैं मुझसे जादा जांकते हैं वही आप देखे ना किलाव को शुरू हुए एक गंटा हो गया और एक गंटे से किसी गार्ड ने अभी ता घरी जंडी नहीं दिखाई तो मिधावी तो हैंगे मुझे आगे भी चलने देंगे मैं आप लोगो मुटी कर दूए एक मिरट को कि मैं देख रहा हूं कि आप लोग इतने इंपल्सिव हो गए हैं कि आप छोड़ी ही रहें अब मैं आप लोगो को हाँ मैं मैं मुट करने के पहले चंदा जी कुछ पूछना चाहरी थी एक पूछ करें तागी मैं फिर इसके बादा बिल्कुल फ्लो में चलूँगा एक बार मैं फ्लो में चल गया तो फिर आप समझें राजदानी की स्वीट से चलूँगा हाँ चंदा जी अन्मूट करके बताईए अगर सब कहें तो आप एक बर अरूर रगन को थोड़ा सा ता देंगे तो अच्छा कि मेरा वो तोटली मिस हुआ हुआ है पहले न ऱ मेरा आप ते आगरे हैं क्यल्किस्ते नोट से न वहों भीचे गहते परस नल उसपे आरूर का जो नॉट में यहना दूआ निसमें डाल दूग अपकर थाटां हम इम और यह यूं करुंगा सा आरूर ओक् unus Gordon ऐ panel चाप प्र उस्ट करूब ताकि यहां पर जो जितने लोग भी बैठे हैं, उसको गो थू एक बार उट कर लें, उसको एक बार पढ़ लें, एक बार अगर वो उसको पढ़ लेंगे, तो उसके बाद फिर मुझे उससे कुछ प्रेशन कूचेंगे, तो उनके प्रेशनों के अंदर ना धम होगा, तो कि बड़े रेलिवेंट कूचेंगे, तो मैं आए गुरुप में डाल दूँगा, तो मैं आए गुरुप में डाल दूँगा, एक एक चाहता हूं, आपको अन्मुट करूँगा थोड़े पॉइंट्स आगे चलने के बाद, आज चंदरमा कहा है, अब का चंदमा हिला हुए, इतना डिस्टरमेंस अदर्वाइस होता नहीं है, एक चंदमा मकर का है आज, और मकर का चंदमा है और श्रमन नक्ष्चतर का है, ए भगवान, अब समझे आप श्रमन जो है वो चंदमा का ही नक्ष्चतर होता है, तो सभी का चंदमा इस तमें खिसका हुआ है फोड़ा सा, और आज एकादस ही अलग से, तो जड़ा मुझे आप चलने दिये, अच्छा आप देखे, ठीकिनेट चार्ज हो है, वो पहली बात जो आपने याद करनी है, वो यह याद रखनी है, इसने अगर आपने अपनी कुंडली के प्लैनेट्स के बला बल को, भावों के बला बल को समझना है, तो उसकी एक मैथड तो होता है, शड़बल का, जिसमें गरहों का बल और भावों का बल निकलता है, लेकिन वो बहुत टीडियस एक्सराइज है, मैथमेटिकल एक्सराइज है, रखिशी ने हमें बहुत एजी मैथड और एजी हमें एक कॉंपोनेंट कॉंस्टि बात है कि कौन से भाव आपके बली होंगे, वो भाव कौन से भाव आपके बली होंगे, एक कॉमन सेंस की बात है, यानि कि जोतिश के प्राइमरी लॉज की बात है, वो लॉज है भाव, भावेश, कारक्त, यानि कि जिस भाव पर शुबगर बैठा है, जिस भाव के स्वाम होगे खराब होगे इसका मतलब आप समझ जाएंगे यानि कि मतलब यह समझ लिए कि एक सज्जन जब मैं अपनी इंस्टेटियोट एस्टॉलजी में पड़ा रहा था द्रेशकान तो मेरे एक स्टूडेंट जो है नेक्स डे अपने लिए एक स्टूटिबल गर्ल देखने जा जाएईए डॉप कर दिया है लुए धा वावों का बलाबल ग्रवां का बलाबल इतना महत्वून होता है तो इसका मतलब है कि हर भाव कि यह बलाबल को आपने समझना है वो आपने द्रेश्षकाण चार्ट से समझना है और उसको समझने का यही पितरीका है जित भाव पे वाव के सवामी के थाँ बैठे हैं जिस वाव का सौमी दुक इस्तानों पर नहीं है दीवन के अंतरगत डीवन में वो भाव बली है और शुब भाव हम बैठा है अगर वो डीवन में लेटल चार्ट में तो भाव बली है यानि कि आपने हमेशा टेंडम में पढ़ा जाते हैं इस भाव से आपको सिब्लिंग का पता चलता है हर डीविजनल चार्ट का एक कारक होता है इसके दो कारक होते हैं मंगल इसमें यंगर सिब्लिंग का कारक होता है यंगर ब्रदर का कारक होता है और गुरु इसमें एल्डर ब्रदर का ये एल्डर सिब्लिंग का कारक होता है इसमें शुक्र जो है वो यंगर सिस्टर्स का कारक मलते हैं और हमारे जो पंडिजी हैं जो स सारावली और यह सब इसके दिखाने पड़े मैंने का यह तो शुक्र से लोग कह रहे हैं कि देखो तो बोले मेरी तो हाट लाइन है तीदे रिशिपारा शर्टे तो बुद्ध को मानता हूं तो आप आप स्वयम जो है वो देखिएगा कि बुद्ध से निकलती है आपकी बहने वहाँ पर डीवन में बुद्ध से निकलती है लेकिन जो द्रेशकार चार्ट के अंदर शुक्र को देखा जाता है आपकी छोटी बहन बड़ी बहन के लिए कि यह उसके अब यह कारक वाला सपार्णा उपको यह स secrets राशी अच्छी आगर अच्छ पेटबगा तोchesु अच्छ बैठा चेंद्र में त्रिकूर्ण में तो इसका मतलब है कि भाई बेनों के सांथ में अच्छे संबंग्ंद देगा अब यही जो द्रेशकान का लगन है लगन अगर मेलिफिसंस में हो या उसके उपर मेलिफिक प्लैनेट बैठा हो या मेलिफिक प्लैनेट के द्वारा वो दस्ट हो इन स्थितियों के अंतरगत वो भाई बैनों के साथ में एक इंडिफरेंट एटिजूड देता है और वहीं अगर मंगल जैसा अगर प्लैनेट अगर इंवाल हो जाए और वह चटे में बैठके अगर अस्टम द्रस्ती से अगर लगन को देख रहा हो तब भाई बैनों के साथ में काफी ज्यादा जगड़े फसाद कर सकता है क्योंकि छटा भाव हमारा कुरुक्षेत्र का भाव है य इस्टम करें तो मंगल जो है बहुत बुरी तरह से परिशान करेगा अब डिविजनल चार्ट को पढ़ने में एक बात और होती है वह यह है तो आप अपने डीवन चार्ट में आप जाहिए और डिवन चार्ट में आप देखिए कि आपके केंद्र और त्रिकोनों में कौन स अंदर अशुबत्व हैं नहीं है अगर वो शुब हैं अच्छी इस्तितियों है तो इसका होता है भाई बैनों से करेज साहस इसी तरह राइटिंग वर्क पर्फर्फर्मिंग में अच्छा करेंगे अब ठेसके अलावर यहां पर अम धनके योग देखते हैं व्ली अगर रेशकन्ड के अंदर लगन होता है और लोनेश अथौता है बहुता है और चंड़मा का राराशिनात अगर बली होता है तो आदमी कौकि भौनाद्य बनाता है इसी प्रिकार本वelas में विपीशनल नीच् अगर वो शुब्भावों के अंदर बैठे हैं तो वो व्यक्ति को अच्छा मेहनती बनाएंगे और अगर यह द्रेशकान चार्ट अगर आपका पीडित है तो आपको जीवन के अंदर बहुत स्ट्रगल की पोजीशन में लेके आएंगे और वहीं पे अगर शुब्ग्रे अगर रिशकान के चार्ट को और उसके फंक्शनल बेनिफिक्स को प्रभावित शुब्ग्रे ही कर रहे हैं तो आपको बड़ा लाइफ के अंदर केट वॉक मिलेगा हर वो चीज में जो की तीफर ग्राउंक को भी इस्तिती को द्रेशकान में किया जाता है यह जानने के लिए कि कितना आपको जिंदगी के अंदर अगर उप्चय के भावों के ग्रह होंगे तो आपको बड़ी मशकत के साथ में लेकिन फुल्फिल्मेंट डिजायर देंगे और वही अगर त्रिकोन केंद में बैठावा शुग्र है डीवन के अंदर नेटल चार्ट में और वह अगर इसके अंदर देशकान में अच्छा बैठ जाए तो आपको बहुत अच्छा के को देता है कि यह तो धनों की बात होई धन से संबंदेत और जो अच्छी चीज़ें इसमें आपकी निकलती है को यह यह भी बताता है सो मोड़ अफ को भी बताता है है कि सी प्रिकार से थब क्यांव सबसे अधिक इस यह अदिक ऑप बताता है कि हम लोग करेंगे जो यहां पर हमने चोड़ा ता पिछला वाला उसके बाद जब समय मिलेगा तो हम द्रेशकान पर आएंगे तो आज चुकि हमारा विधान है कि प्रते एक दिन हम एक नए टॉपिक से शुरू करते हैं तो एक टॉपिक को मैंने शुरू कर दिया है चेड़ दिया है यह प्रारम करेंगे और अपनी कुड़ियों में देखना प्रारम करेंगे तो वो चीजों से रिलेट करेंगे क्योंके भाई-बैनों से कैसे संबंद है कि कोई कोड केस तो नहीं है आपस को जगड़ा तो नहीं है और चुब मैंने आपको नियम बताए हैं उनी नियमों पर खराब परणाम नहीं देगा इसके अलावा हमेशा जो डीवन चार्ट का जो भाव होता है उस भाव को देखा जाता है इसमें आपका जो यंगर सिब्लिंग है वो तृती भाव से डीवन चार्ट के देखते हैं तो तृती का जो लॉड है उसकी पोजिशन को आप यानि सेवन से आएगा इसी पकार चुकी यहां में बड़े भाई को भी देखते हैं तो पहला जो आपका बड़ा भाई या बड़ी बहन है वह 11 था आती है और जो दूसरी उससे बड़ी जो होगी वह उसके 11 से आएगी इसक्रीन अभी शेयर करूंगा प्रवीन रुपता जी कौन सा स्क्रीन की बात कर रहे हैं अभी तो मैं लेक्चर दे रहा हूं बिलकल नेताओं की तरह तो पोडियम आपको जो है शेयर हो रहा है मातरस्थती का यह मातरस्थती पीछोएटी है और यह गडिश चतुत्ती के दिने तरी दिख्योंगे आपको यह आगे गड़े जी नहीं दिख्या है कोई बात दी तो देखी रहे हैं आपको हां राहुल सब बुलिए एक मुट है हां जी अन्मूट करके बुलिए है राहुल सब्सक्राइब होते हैं तो उनका कैसे वो निकलता है मतलब की दिख्योंगे द्रेशकांड के अंदर जो बच्चे जो हैं सिंगल चाइल्ड है नियुक्लियर फैमिली है हस्बंड वाइप क है तुसक्ता जो थेर्ड है आपका डीवन का वह आपके द्रेशकांड के चार्ट से एक खराब बैठेगा यानिedu ब्हिते हैं और उसी प्रकार से जो का जो इससे मेलिंग्जाइटिस से डेथ होगे जी वो 14-13-14 साल के दिए तो उनका जो दिरिशकान है उसका थर्ड हाउस में काफी एफ्लिक्षन है लेकिन डीवन के अंदर वो एफ्लिक्षन नहीं दिखाई पड़ता तो चौदा वर्ष की उमर तक वो जीवित रही लेकिन डी-3 को अगर आप देखते हैं जिन दशाओं में इसकी डेथ ही है उन दशाओं के अंदर डी-3 चार्ट में जो दशाएं पड़ी थी तो उसमें थर्ड का लॉड एक्टिव हुआ था और थर्ड का जो उनका लॉड है वो द्वादश भाव में बैठा वा था वह एक्टिव अगर वही कमबस्ट है तो अगर वही कमबस्ट है अगर वही कमबस्ट प्लैनेट अगर इंटेंट पोिट्र आजाता है सबसे जूंद सबसे जादा सब्से अधा इंटेविजेंट निकले और सबसे उन्हों है डॉक्टेट भी की जाए कमस्की में और इसके अलावा उनका जो मैनेजमेंट था वो मैनेजमेंट कम्प्यूटर को यूज करके उनका इतना मैनेजमेंट था कभी चिलाएं नहीं चीखें नहीं लेकिन बुद्ध के सारे पढ़नाम उनको मिलें चार्ट के अंदर बुद्ध की इसकी बहुत अच्छी बैट्राउंड में शोर आ रहा है अगर डीवन और डीट्री में दौनों में कंबस हैं डिग्री तो सेम है सर उसके मैं कंबस हो ही नहीं सकते क्या बात को समझेगा जो डिवस्ट चार्ट सेंदर क्या डिग्री पे ही तो आधार अवह कि बनें वह तो डिविद्ध ज़चार्ट के अंदर टो डिग्री होने की वज़य से बढ़िदि चार्ट कंस्टक्टों है सब्सक्राइब दूनों में मतलब साथ में सूरे के साथ में इसका मतलब डीप कमबस्ट होका डीवन में में वी आपकेटा आप केंगे तो अच्छा तो ऑगिया क्या पुराही तो जातक बना देगा आप जानते हैं रहुंता पर पर पर्मिनेशन कोई देखा जाता है कि उनको पर अशुप ग्रहों के उनके पर द्रिस्टियां कि अशुप ग्रहों की यह तो चार्ट केंदर कोई कमपस नहीं होता जो है जितने हैं वह डिग्रीज पर आधारित ही बनते ह तो जैसे मैं आपको उतारा था कि दीवन में नहीं होगा यह रिट्रोगेशन उसका डेफिट होगा जो चार्ट में घत्म नहीं होता अगर प्लानेट है तो डिविजन चार्ट में भी रेट्रोगेट रहेगा है अधार इसके अंदर क्या होता है कि इसके इसकी रीटिंग के जो हैं दो स्टेज होते हैं पहला जो स्टेज होता है वह होता है सप्लीमेंटरी चार्ट के रूप में चड़ी करना है जब आप उसे सप्लीमेंटरी चार्ट के रूप में स्टड़ी कर रहे हैं तो डिवन के ग तो जब आप सप्लिमेंटी चार्ट के रूप में उसको आप देखेंगे लेकिन जब आप उसके बाद सेटेक पर आप उसे इन्पेटन चार्ट भी आप उसे स्टडी करते हैं तो उसके फंक्शनल मैलिफिक्ट तब आप देखेंगे सब्सक्राइब कि इसे बुद्ध की पोडिशन तो हमेशे का कॉंबस्त ही रहेगी हमेशा ज्यादा तर शूर्य के साथी बैठा होगा हो अब मेश लगन साथ तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी आप समझे नहीं कमबस्ट वाली जो बात है न वो डीवन के अंदर की बात है यह बात आपने दूसरी वाली बार ठीक किया है पहले वाली बार ठीक नहीं है तो मतलब शुपता दिखा रहा है और शुपता दिखाएगा चार्टी बिल्कुल बिल्कुल हाँ साब रविंदा साब बोलिए अपना हाथ नीचे कर लिजे विशामें साब सब्सक्राइब अच्छे से और उसमें क्लियारिटी और ज्यादा आजएगी समझने में ज्यादा और असान हो जाएगा पूरा-पूरा एक किसमें नोट्स बने वे हैं वो नोट्स में अभी आपके हमने रखना और फिजिकली समझने में थोड़ा सा डिफरेंस है ना सर नीच च्छाट करते हैं अभी तो उसमें आप लोगों कोस कि है कि प्रारम कर दिया है आप डिखने के अंदर आप आप किस चीज्च के लिए देखेंगे आप उसके तो मैंने अपने नोट्स में भी डालावा है और वो मैं आपको दिखाउगा एसके अंदर एक चीज मैं आपको दो चीजें आपको दिखाना चाहता हूं एक तो यह मादरास इंद्या की कुनली में क्या है कि उनका अपनी दो सिस्टर सें यह धरिश्कान उनका बनावा है दोन के साथ में उसके अपनी चोटी सुस्टर के साथ भी रिलेशन रचे नहीं रहे तो उसको यहां एक्स्पेंड किया इसमें देखिए आप स्कॉर्पियों लगन की कुंडली है और और यह स्कॉर्पियों लगन की कुंडली है कोई प्लैनेट इसका डीवन से डी क्रीम है हम जाते हैं पहले आप डीवन को एवेलुइट करते हैं तो डीवन में स्कॉर्पियों लगन की कुंडली है उस लगन की कुंडली के आपकर कोई आसपेक्ट नहीं है किसी भी ग्रह का जानेट अनुछ इंगर सिब्लिंग्स की तरफ को दिखा रहे हैं गुरू जैसा जो है उनका 11 जो एल्डर सिब्लिंग्स की तरफ को भी दिखाएगा अब यहां पर अब इसमें क्या है कि जो लगन का स्वामी द्रेशकार्ण जो एकुत में इसलिए इनकी रॉयल फैमिली में इनकी वर्थ वी थी और इनकी अपनी जो अपना व्यक्तित्त है वो डाइनमिक व्यक्तित्त था बतलब काफी आप जानते हैं प्लिटिकल लाइफ में काफी एक्टिव है सूरी इनका चौथे हाउस में था जो कि आस्पेक्टेड वाराहू है यह पिता की अर्ली डेथ को बताता है आप देखिए हम जो एवेल्वेट करते हैं वह एवेल्वेशन हम हमेशा करते हैं डीवन से शुरू करते हैं फिर डीथ्री पर जाके हम कंट्रूट करेंगे तो राहू का नवम आस्पेक्ट पढ़ा लेगे राहू यहां से एक तो पिता भाव का जो कारग्रह सूरी उसका डिस्पाजिटर शनी वह भी अस्कम में है औ आपको शायद मालू होगा कि इनके माता जी जो है बहुत ही दबंग किसम की जनसंग में पहले आई उसके वाद विज्यपी में आई तो और फुत्र जो है वो पॉंग्रेस में आ गया तो अब पोता दोनों जगे आगे हैं तो अब इसका जोती से क्या मतलब है नहीं अबी हमना ड्रेशकान को बढ़ने है तो हम उनकी इस्ति की बाद निंगे तो सूरी जो है चौते हाउस में है चूंकि राहूस है श्रेड दस्ट है और सूरी का जो डिस्पाजिटर है वह स्टम में है सव्वे साफ में इससी और्ली डेथ आफ स्टम में है यह चीझ में इससे इसका राशी इनके आर्ट आ है इस वियसे इनको फादर की अर्लीमरुती हुई एंको तो इसकी माता से डियुए बुता हूँ विजेयार राजे विजया राजे संधिया विजया राजे संधिया जो है वड़ी दबंग लीडर थी और वो जनसंग में भरती हो गई थी बात में BGP में आगई अपुत्र जो है तो शनी जो है मंगल के लगनों में अत्यांत पापी माने आते हैं शनी का आस्पेक्ट भी घराब होता है तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अब आप आईए जो पॉइंट हम बात करा जाए मंगल जो है वो जो कोवांड्स का या सिब्लिंग्स का कारक है वो थर्ड हाउस में डीवन में बैठा हुआ है तो कारको भावनाशाय के नियम को लगाते वे डीवन के अंतर लगेगा वनियम तो यह उसने कोई ब्रदर उनको डिनाई किया मंगल उच्च का है और एक कारण कि वो कोवांड्स को जो जो यंगर ब्रदर्स को जो उसने देनाई किया है उसका कारण है कि मंगल जो है अपनी शत्रू की राची में बैठा वाई वैसे उच्च का है लेकिन उच्च का होने के बावजूद अगर आप देखें इसका जो वाजिटर है मंगल का वो भी लेकिन उसका डिस्पाजिटा चंदमा अगर नीच का है तो यह गुरू उच्च के फल नहीं देगा यह मैंना आप लोग वजा है और यह शड़ाश्त हो गया इसका कोई भी ग्रह कोई भी ग्रह अगर उच्च का है और उसका राशी का नाथ नीच का हो जाए तो ग्रह का फ लेकिन उसका नाथ और भी ए और यह वी इन सब बातों को मैं इसमें इंक्लूट करूँगा लेकिन वीनस जो है इस कुंडली के अंदर में वर्गोतम है अब आए वीनस पे यह वीनस आप देखे मेश राची के अंदर बैठा है और यहां पे भी मेश राची मेटा है देशक में वर्गुत्तम हो गया है वीनस वर्गुत्तम होने की वज़ा से उसने सिस्टर्स को डिनाई नहीं किया क्योंकि थर्ड का भी लॉर्ड है और उसके बाद पिर ये थर्ड से मैंने आपको अधाया थर्ड वो नेक्स सिस्टर का आएगा या मतब इसमें जो शुक्री की पोजिशन के वर्गुत्तम हो जानिक वैसे इनको बेहने तो मिली है और डी थ्री चार्ट में थर्ड हाउस और पंचम हाउस इन दोनों में फीमेल साइंस है एक में है वरिच राची और एक में है करक राची और लॉर्ड अब दे फिप्थ जो मू सब्सक्राइब है और चुकि पहली वाली जो सिस्टर है उनकी उनका सिस्टर का जो प्लैनेट है अपने से फार्वे चला गया है उन्हीं के साथ में सब्सक्राइब को कारण है वह यह है कि इस कुंडली के अंदर लगन का स्वामी आ है वह तो बड़ी बहन अब किसकी बात करें आप मादरा असंद्या की बात करें मादरा आसंद्या की वासंद्रा राजय संद्या चोटी एड़ो चोटी हम चोटी वेन हैं आपके बास में वह है आप लगाईए उसमें गोगल सब्सक्राइब पर जाएए चीड़ी चार्ट में जो है यह दोनों को दोनों फीमेल है तो इनके दोनों को दोनों जो चोटी बैने हैं वो यंगर सिस्टर जो हैं वो इनकी जो है इनको मिली है जिसमें से चंद्रमा जो है राहु केतु एकसेस में है तो वो काफी इस बात को दिखाता है कि conflict की situation होंगी लेकिन अब इनकी जो सिस्टर है वो इतनी powerful क्यों भी क्योंकि फर्थ चार्ट का जो लगना Lord मंगल है वो द्रेशकान के Lord और द्रेशकान में का स्वामी गुरू है यह दोनों साथ में बैटे हुए सब्तम भाव में और यह शुक्र के जो कारक फर सिस्टर से उसके इनिमिकल भी है मंगल तो न्यूट्रल है लेकिन गुरू इनिमिकल है उसके और Lord of the Third भी है शुक्र तो कॉडियल रिलेशन और उसको जो है बहुत लेकिन उनकी बेहनों का पारफुल होने का कारण क्या है कि लगन का स्वामी द्रेशकान में अस्टम द्रस्ती से शुक्र को देख रहा है तो सिस्टर को बहुत पारफुल बना दिया बहुत बहुत लंबे समय तक चीफ मिनिस्टर रही और प्लोट जो मून है वो दुखिस् इसलें मां से कॉर्डियल रिलेशन दे ही और सिस्टर से भी क्योंकि यह जो है पेली सिस्टर और दूसरी सिस्टर उसका स्वामी यहां बेढ़ गया चैटे बाहुम में रहों गयतों दूर कि इनकी सब चाट सिस्टर थी दोगी डेथ हो चुगे अच्छा कि और एक बड़ी थी उनकी डेथ होगी मेरी वाइप गॉले को करती है ना इसलिए उनने पूछ काया हूँ तो हम विकिपीडिया में जाके आप देख सकते हैं या जाएगा पूरा इंगा प्रदर अजिंदिया का इसको इसको हम लोग बात में कर लेंगे सर्थी को अबी तो दो मैं आप नों को सिर्फ इसका इक सिर कि चार्ड का में बताना चाहँ पर अपनों को ज़रा बताने की कोश्य सकर रहा था जो किस तरह के सब दी टिगनेट के चार्ड को आप लोहां के दिदर्गी में देखेंगे 11 लौड ऐटाउद में चला गया थैल्डर जो ह बिलकुल सुरी के साथ चला गया कि ईपको कोन इंटेलिजियंट सच ना कि मान गांगे आपको है आप यह सच निजित दोफ़ार पता देज choice 11th एलेवन्थ लॉड नर्पेरी ने एलेवन्थ लॉड लॉड इकाई लेवन्थ लॉड तो यह नहीं देखेंगे यहां पे की एलेवन्थ लॉड जो है उच्छका हो गया यहां जाके संसे पांचे का हो गया है पुरू जी अपने यह कारग तो शुकर है वह अपना की राशी में इसके दभवन काइब की है और उसके साथ में रिलेशन नहीं बना क्योंकि मंगल और शुकुर का अगर देटी में देखे तो सडास्टा की हो रहा है तो तो जमानी रिलेशन पर वो जो उसकी सिस्टर थी वो दबंग टाइब की रहे क्योंकि वें क्रीजन है सर एक करें आप लेकिन सब्सक्राइब है 11th Lord Saturn है उतूच का बैठा हुआ है साथ में और आप एक बात देखिए और पहले आप यह बात देखिए देखिए पूस्ट जो इनका वसका अंसर में देता हूं यहां पे ना छटे का लॉड होके सूरी मीच का है वाई चटा जो है रोगभाव का स्वामी है प्राइम फेसी पहले कुणली को वैसे समझा जाता है कि कोई स्थितिया कैसे बनती है और गुरू भी मंगल के साथ में यानि कि गुरू जो तात्वित ग्रे हैं मंगल के साथ में डिस्पोजिटर उनका बुद्ध है तो कि नीच का है अगर आप जस्टिफिकेशन अगर आप देखें और राहु से यह रस्ट भी है यहां पर राहु की नाहीं था आस्पेक्ट भी इस पर पढ़ा है नीच के सूरी पर शनी पर मैं इनका वही निकल ला था भी की पीडिया में है एक पूटिनाए है राहु का इसमारते गा या एलेवन्थ लॉर्ड को जो जिन्दा रखेगा और रहु सर रहु सर अपने स्वराशी का है जिसके राशी नाथ शनी भी है लेकिन लाइव तिंग्स के लिए तो खराबी होगा ना ठीक है उचका है तो वो भी अच्छे घर में और उसम में तो जन्दा बिल्बल ठीक कह रहे हैं क्योंकि लाइव तो खराबी होगा क्यों मैलिफेक्ट प्लैनेट है ना राहु कहां राहु जो है शनी की राशी में है लेकिन आप एक बात देखे ना राहु का जो एस्पेक्ट है सेटन के उपर और सूरी के उपर सबसे आदा इस पर नुकसान देगा वह सूरी को देगा तो लेकिन राहु और सूरी की यूति कहां हो रही है अब में के तो बैटे यह तो रहु सकता है कि वह बहुत जड़ी ही डैट हो या कोई वाटर बाद रिजमिस से आठ इशू से सब्सक्राइब ने हो तो उनकी बात वह तो उनकी बहन की बात कर रहें आचा बहन की बात हो लिए तो एसे भी एयर्क्राप्ट तक साइन है इनका सैटन लगन कुडली में एर्थाउस में बैठा हुआ है अब हाँ तो साथ साथ देखिए रहे हैं सैटन राव एरी प्लैनेट है और वो एट थाउस में बैठे है चलो इसमें मिल नहीं रहा है इसमें बारे में अब देखिए इसमें यहां पर सबसे पहले आप यह वाला हमने पॉइंट कर लिया था इसमें जो दोनों की दोनों जो पर चाट का मंगल है वो द्रिशकान लौट गुरू दोनों मतलब लगना लौट जो मंगल है वो तो न्यूट्रल हो गया शुक्र के लिए और जो गुरू हो गया इनिमिकल हो गया असका मंगल का आठवा असपेक्ट पड़ता है शुक्र पे तो वो उनको पावर इंपावर्मेंट क्यों देता है जो कि लगन का स्वामी है इनका माधुर राव सिंदिया का लगन का स्वामी अपने आप में बहुत स्ट्रॉंग माना जाता है और यह जो गुरू है गुरू के कॉर्डियल रिलेशन तो नहीं देगा क्योंकि मंगल जो है वो जगडालू और क्वेरल्सम प्लैनेट है और जो पांचमे का लौट चंदमा है वो दुखिस्तान में वेटा है राहू के तुवे एकसस के अंदर देशकान के अंदर लेकिन जो तीसरा जो लौड है मंगल बड़ चार्ट में चुक्छी उच्छी का है और वो वीनस को आस्पेट कर रहा है डीवन और डीटी दोनों में तो अब यह कि मंगल जो इनका लगन का स्वामी है वो देखिए इनका उच्छी का है और उसका आस्पेक्ट चौथा आस्पेक्ट जहां शोक्री को मंगल चुक्री लगन का स्वामी हो गया इसलिए वो सिस्टर्स को पार्फुल बनाता है इनकी एक सिस्टर्स को इनकी चिंफनिस्टर रही है और आस्तान की वह बहुत लंबे समय तक रही है मैं अभी आता हूँ आप बता ही मरकरी कैसे जुपीटर और मार्स का एस्पेक्ट है तो जो ट्रेस का अनलगना है उसको भी स्ट्रेंट देता है और जुपीटर और मार्स एथारिटी को और पावर को दिखाते है सचिन साब आप यह अपार्वन के बारे में बताता है उसके उसके ग्रहूं के बारे में बताता है यूपिर और बुदु काूइर आप में पहलताएं यक्ष true को किस पकड़ने मर्करी को सचिन को पकड़ने हैं शदी किसको पकड़ने fed fan सब्सक्राइब करें तो काफी अफ्लिक्शन में यह तो यह सी अफ्लिक्शन की वज़ा से ही आप देखिए उनका जो केरियर है वह बड़ा चकर्ड है पुलिटीशन का केरियर कितना लेकिन आप यह मत भूलिए कि वीनस जो है वर्गुत्ता में यह बात की बात होगी ने वह तो नीच भंग जो होगा वह तो ड़ाटीशन सेगें यह वह बाद में बात आईगी सबसे पहली बात जो है वीनस जो है वर्गुत्ता में आप एक बात देखें कि मरकरी नीच वर्गुत्ता में और यह जो वीनस है वो न्यूटरल राशी के अंदर बैठा है और सबसे बड़ी बात है कि वीनस क्यों ज़्यादा पारफुल है यहां पे क्योंकि वीनस उनके लगन के स्वामी उनके ड में अब बात को समझेगा सिब्लिंग से सम्मंधत हो गया मताई जो वीनस है चुकि उसका डिस्पाजिटर सिब्लिंग के भाव में बैठा हुआ है तो यही वीनस उनकी यंगर सिस्टर्स को डिनोट कर रहा है और मैंने काफी क्लासिकल्स में पढ़ा है कि वीनस को छोटी ब और दूसरी बात इक बात आप आप तो फ्रेंडली आस्पेक्ट हो गया कि उस्टर्स का तो मित्र है सूरी का आपक्ट आ रहा है मैं मानता हूं लेकिन सूरी का जो आसपेक्ट है और वह उतना खराब नहीं करेगा मंगल का जो आसपेक्ट है वो डिस्वाजिटार आसपेक्टिंग दी आप बात को समझेगा है कि इनके बेहनों के पावर इंपावर्मेंट को क्यों बता रहा है क्योंकि यूटी की पोजिशन हो जाती है कंचेन अनजी जो समझेगा कि जबभी घवी टैनेंट आस्पेक्टेट भाई दी लैंळॉर्ड होता है एक यूटी का प्रकार ही,vens वैनेवर टैनेंट आसपेक्टेद भाई दी landlord या राजी will मंगल का जो अस्टम एस्पक्त है, वो वीनस पर पढ़ जाना है, तो यह ईूती का प्रकार बन जाता है. आपको महलूद गई हमाइचा उतिके पांच प्रकार होते हैं. एक प़्ेला प्रकार होता है, एक ही राची में कंजंग्ट होना, दूसरा प्रकार होता है, Exchange of Lotship, यानि कि एक का राजीनाद, दूसरी राजी, दूसरी का राजीनाद, जैसे आपने बुंदकार गुरू का अहां दिखाया, और तीसरा उसमें होता है, नक्षत्र का एक्स्टेंज और चौथा होता है mutual aspect और जो पांच वहां होता है dispositor aspecting the tenant अगर राजशी गनाथ अगर किसी ग्रह को अगर द्रस्री देता है तो भी यूती का प्रकार हो जाता है तो यूती का प्रकार होने के वाइसे empowerment को दिखा रहा है क्योंकि यह mangal guru के जहांते मतब शुक्र जो है आप एक बात देखिए ना हम किसी ordinary बात की बात नहीं कर रहे हैं तो सभी के बंद हुए थे लेकिन कितने राज घराने के रोग जो हैं पॉलिटिक्स में इतने highest levels पे पहुंचे रोग इनी की sisters पहुंची हैं यह खुद पहुंचे हैं यह खुद अब दूसरा जो है गुरू आंग जो है लगनेश नमेश कैसे होगा था मंगल यहां का यहां का नमेश नमेश है इंडिपेंट्ट्ट देखें तो का दोनों का लॉट कहां हो गया यह तो टेंथ का लॉट नौन अवर नॉन्बर इंडिपेंद्ट्ट लॉट गुए और यह यह यहां पर नवं भाव दसम भाव का आपस संबंद भी बनता है गार डीत्री चैट पाफ इंडिपेंड्ली लेत यह होता है नंबर ऑफ माइंस अगर पढ़ते हैं इसी भी कुंडली के अनांसर्स में तो काफिल चीज़ा निकलाती है और यहां पे आप देखें यहां पे पर तो सब्सक्राइब की बात सुने तो हां तो पाप करतरी में होने की वैसे ही जो है उनका केरियर अपडाउन होता आप एक बात दिखें रहा है कि एक आद्मी जो रॉयल उसमें रहा वो पैसालिस में 45 में इनका बढ़त है और प्रीवी परसर्स इंद्रा गादी ने कब बंद किये 71 में मतलब राज घराने का जो पैसा इन लों को इसना मैसिव मिला करता था इंडियन दखमेट से प्रीवी परसर्स दिये जाएंगे वो प्रीवी परसर्स की वैसे लोग इंद्रा अमेरिका पूरे फॉरन में घुमते हैं मतलब इनको की काम करने की ज़रत नहीं होती थी उतने ही इनको पैसा मिलता था लेकि 1971 में एमेंड्मेंट लाक है कॉंस्टिटूशनल तो आप यह समझें जो इनके प्रीवी परसर्स बंक किया था सुप्रिंग्वाट के जज्ज ने कहा था चुकि प्रेजडेंट हमेशा ओडर करता है और इनको कि हिंदुस्तान का जो प्रेजिडेंट है वो कुई बाश्चा नहीं है कि वो कॉंस्टिटूशनल इसम्बली के द्वारा रैटिफाइ इसको वो जो की फॉर लाइफ था उसको और राइट कर दे तो प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया किसी मुल्क का बाश्चा नहीं है कि उसको चेंज कर दे उसके बाद इंद्रागादी जो है अमेंडमेंट्मेंट लेकि आई थी तो इसको अधितरी का लगने लौट जो है अंदर एक ही कुंडी से ने कई बाते निकलती है मतलब यह अगर आप उसको इसको बना लीजेगा इस चार्ड को पे घरों में बना लीजिए उसको आद अनलसे करके आप मुझे नेक्स क्लास में बताईएगा कि आपने और क्या पॉइंट निकाले क्योंकि आसा है कि अब आप देखिए यह सेकंड द्रेशकांड में इनका जन्म हुआ था मैंने इसके आगे लिखा है मुझे ना आप लोगों को पूजट करना पड़ेगा बैक्राउंड में इतना शोर आ रहा है मैं आपको बता नहीं सकता है यह बहुत गलत बात है आप लोग जो अन्मूट कर लेते हैं बैक्राउंड में चोर करते हैं अब देखिए पॉइंट में लिखा है कि नेटिब जो है वह सेकंड द्रेशकांड में स्वार्पियों के पैदा हो गयते जिसे पाश का मतलब होता है चेन यह अभी मैं जब आपको द्रेशकांड पढ़ाऊंगा तो यह पाश आ और लौह आपको इसकाश का मतलब होता है चेंस में होना आफेटर्स में होना फै्टर्स जोया है कैजियोंको जैसे माइंट्शन वह सब रहते थे यह एड reaction वाले कर द वरिया और होतेघ earlier प्रिश राशी का पहला द्रेशकांट पास्ट द्रेशकांट की के कंडिशन में आता है और यह पास्ट द्रेशकांट में आते हैं अब वेनस जो है आते हैं वह मार्केश दीवन चेंट का जुब शुक्र है वो दीवन का मार्केश है तो कि अलबार वह त्वेंथा दो थ्यूद्ट अब देवन बीट्री जोगए तर्ड लोड भी है जो कि कर दिए भी में शनी जो कि आकाश को दिखा रहा है राहू प्रॉम ट्वेल्थ वेट टू नजा के देशकांग का जब्रेशकांड के तरह स्ट टू का जाता है जो कि मृत्यू के timing को मृत्यव के mode को बताता है और हर द्रेशकांड या 22 द्रेशकांड के उपर से जब भी कभी मेलीफिक प्लैनेट या 22 द्रेशकांड का मालिक जब उसके उपर से कोई ट्राजिट लेता है मैलीफिक प्लैनेट, तो वो घर के अंदर तो एक हर ध्रेशकानट का होने के वैसे या 22 वह द्रेशकानट का होने के वैसे नेटिव की जो डेथ विये एर्टेश्च में विये थी सितंबर 2001 को और उस समय दशाइं की चलनी थी गुरू में राहू में शुक्र में गुरू में मंगल अब आप देखे यह मारक भाव के बै इस ने ने देट क्यों करा है है मैं कि यह उसके हम्पमें अस्तव साथ हो जगला निकला हो यह दो पे एक प्लैनेट इसके अंदर बड़ा वाइलेंट माना जाता है क्रूल माना जाता है इंटॉलरेंट क्लियर माना जाता है आयुद द्रेशकान का गुरू और राहू का होने की वैसे उसका भी इस मृत्ति में हाथ है क्योंकि जो हेलिकॉप्टर के क्रैश में आदमी बंड हो पर यह सार्ज और ठीज करती है कि पहला और तीसरा बेष चराषाście नुद्रेशकान मिथन और पढ़ और दूसरा कन्यां कांगा द्रेशकान आयँ द्रीशकान होता है लिब्रा और मका का दी्स्रा द्रेशकान हो अई इसको आपको याद करनी कि जूड़ती ही है, यह सर्फ द्रिशकान तब होता है यह होता है आपको ऐख यह चार्ट आप लोगों के सामने आ जाएगा कभी आपको देखें होगा तो आप उस चार्ट से तो क्या यह भी पता चल सकता है यह साजिष्ट के तहथ मृत्य हुई थी या मैं एक्सिजंट ही था जैसा है कि आयू द्रेशकांड के अंदर अगर अम्रित्य हुई है आयू द्रेशकांड के गुरू और राहू है तो राहू वैसे भी जो इना तोड़ा कॉंस्पिरेटोरिय वहां कि अर्य स्कुंद्य को इंडिपरेटली को इंडिपेंटली दिखाया तो और के तो और गुरू और Peru जो है वहागयका पॉतकर हुई जो जो आपकी तेशिकर आट में जहीं नहीं करूंगा क्योंकि यह असल में द्रेशकान जो है वो में चीज है कि जो गुरू जो द्रेशकान के लगन का स्वामी है वो आप देखें इसमें साफ मैंने इसमें क्यों द्रेशकान का प्रकार लिख दिया है पाच देशकान में तो यह द्रेशकान है जो नेटिव का बड़त है लेकिन ज पेर्था उसका दशा के अंतरगर और अस्टम भाव का द्रेशकान है और एरक्रैश में जो तीस सितंबर को जब उनकी मृत्री विया तो गुरू राहु आयू और राहु दोनों के तोनों आयू द्रेशकान के है आयू द्रेशकान के जो संबन्द है वो एक बैटल पर जाएगा आपको यू समझने की जुरुत है कि जैसे ना नेम सजिस करता है आई उसका मतलब ही होता है और से उसका विपनरी से मतलब है विपन से मतलब है तो आप समझे ग्राउंड ऑफ बैटल में अगर कोई जा रहा है तो नाचुरली उसको बैक स्टैब भी किया जा सकत है तो आपकी बात में दम में अब मैं यहां से इसको स्टॉप शेयर कर रहा हूं विपने घर में द्रेश्कार चार्ट से बारे में पता चलता है और जो इसमें कि जीरो से दस तक में आपके क्रीनियम क्रीनियम क्याविटी क्रीनियम क्याविटी मिसलों इसकल से आपके पेस तक आता है और नेक्ट से नेवल तक का जो पोर्चन है डिजीजेज में और जो दृती द्रेश्कार में आते हैं और जो दृती द्रेश्कार ने वह पेल्विस गर्डल पेक्टोरल या पेल का पता चलेगा उसके दो तरीके हैं एक है मेश लगन की आपको इन गुंडिया बना देनी है क्योंकि डिजीज़ हमेशा जो है मेडिकल इस्ट्रालजी में काल पुरुष की गुंडिय से देखी जाती है आपने उसके बाद उसमें पोस्टिंग करनी है जो ग्रह आपका जिस उस द्रेशकांड की अदुसार आपने उसको पोस्ट करना है जिस राशी में है उस राशी से वो कितना चल रहा है अब एक बात है कि आपके पास और यह निकला वा है इनका अब जैसे महादरौ आप सिंध्या का द्रेशकांड निकलावा है वैसे आपका भी द्रेशकांड तो उतना ही चलेगा वो ग्रह अब आपको मेश राशी में उसको पुस्ट कर लेना है अब आपने मेश राशी में अगर उसको पुस्ट कर लिया तो आपने देख लेना है जो सेकंड दिरेशकांट का अलग-अलग करना है तीन कुंडलिया बनानी है प्रथम दिरेशकांट के प्रथम में करने, second द्रेशकांड के second में करने, second कुंडली में, third द्रेशकांड के आपको third कुंडली में करने हैं, तो अब इस्तिती ये बनी कि अब आप यहां से कैसे पकड़ेंगे, ये साब साब ये जो diseases हैं, इन organs को effect करेंगी, वो अगर वो पहले भाव में है तो head को effect दूसरे भाव में आएगा प्रथम देशकांड में, प्रथम देशकांड में तीसरे को आएगा, क्योंकि इसमें पहले से 6 तक जो है, first से 6 तक, और जो 6, 7 से लेकर और 12 तक, वो बताता है बाएं organs को, left side के organs को, उसका मतलब है कि जो head है, right eye है, right here है, right nostril है, right nostril है, ये इसी कुंडली बनानी है, क्या करें आप, कौन से तीन कुंडली बनानी है, ये clear नहीं हुआ, आपने न इसके दो तरीके होते हैं, विनेशिल साफ, इसमें न मेश लगन की कुंडलीया मनाई जाती है, मैंने आपनों को लास्ट तीनों ही आपको मेश की बनानी होंगी, यानि कि का ताल्पुरश की कुंडलीयों में पोस्टिंग जो है, वो ग्रहों की प्रतम, एक कुंडली में अप लिख लेगी है, प्रत रहम देशकार्ण, एक कुंडली के नीचे लिख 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 zijn, तीसे में अपन। में प्लैनिट, अगर प्रतम भाव में हैं आगर कोई प्ल जब आप यह देखते हैं कि जॉइंट सर्जरी होती है जॉइंट की सर्जरी होती है अब जैसे मेरे को पेल्विक पॉर्शन मुझे पेन होता है तो मेरे मेलविक प्लैनेट थर्ड द्रिशकांड का वो मेरा इस मेश की कुंडली में प्रथम भाव में बैठ जाता है उसकी खाउं की एक्सिस करनेवर्ति यह उसकी अब एक्सित करना लेक्स को कदमताल करना लेक्स की जात्र मुझे फिजित्रभ़पी में एक्सिस क्यूंबताई गयी है क्योंकि जो मेरे ज्वाइंट सेंट मेरे उतने डेक्सिबल नहीं है क्योंकि यह पैल्विक पोर्शन को यह affect क एक अगर वोśl फॉति वाव में तो जनिटल ओवर को घरेगा तो चॉथ हुए राइट तर इसको करेगा है गो एकार एध्यार निया पने मगोंत करेगा नत यौ को एक यूंद को कुरेगा टिक मफ करेंगा इसे बैख वहां पर है पूरुषकी कुंडली के तीस रेच्कान में और राइट काफ मुस्ल्स को इफैक्ट करेगा और वो छटे में बैठेगा लेग्स Korसक करेगा अगर वो सबतां बहुते द Nina और तीस्टे देशकंड का अगर वह सबसेuk चुकि मैंने आपको बताया कि सब्सक्राह्ण के बाद पर लेफ्ट चुरू हो जाता है लेफ्ट पॉर्चन जो आपके पंद्राद बाद अगर ओपंद्राद इगर के बाद ही वा चुकि यह तीसरे देशकांड का है सब्सक्राइब करेगा अभी लेफ्ट ठाई हो गया अगर वह दस में बैठा है लेफ्ट टेस्टीज है अगर वह एनस को एफेक्ट करेगा अब इसी प्रिकार से अगर हुआ तो तरीके से हैं आप यह जो तरीक बिमारी है वह तब देगा अब यह जो जो निकालना होता है कि कैंसर किस पॉर्शन ऑप बॉडी में हुआ है किसी वेक्टी को तो आपको यह मैलिफेक्ट प्लैनेट इसी तरीके से रोग भाव के इसाब से देखने होते हैं ती तो पॉस्टिंग करेंगे तो जब आप यह पोस्टिंग करेंगे तो पोस्टिंग करने से आपको यह पता चल जाएगा कि किस बॉड़ी के किस पार्ट पर सब्सक्रादा एफेक्ट हो रहा है अब एक बार आप इनकी कुंड़ी को जरा सा वैसे आप देख लें तो आपको अपने आप समझ मां जाएगा यह है जैसे कुंड़ी इस कुंड़ी के अंदर में मंगल इनका मंगल की आप डिगरी इसको अगर आप देखें मंगल इनका तीसरे द्रेशकान का है और तीसरे द्रेशकान का मतलब तीसरी कुंड़ी में पोस्ट होगा चैनल पर चैनल पर क्या हो गया एक्सिदेंट का बाप पर थो प्राइमरी आपको जो समझना है वो सिगनी है उपी मेडिकल इस्ट गारा है लेकिं मैं आपको इस बारे में बताना चाह रहा हूं कि चुआपर नो बहुस्वाकर दो कि किस तरह के रोगों से आप सफर कर सकते हैं लाइफ के अंदर आप इसमें च्छे चार्ट बनाने अब शे जाटों में इतनी डिजीज आजाएंगी जो डिजीज आपको किसी ने किसी मुकाम पे पढ़ी हो तेन चार्ट नो सब्सक्राइब तेन चार्ट तो मेश के ही हो गए हाँ तीन चार्टों के द्रिशकान के हो गए वे डॉक्टर विनेशिल आपके इसापते नहीं चलेगा ये रिशियों के इसापते चलेगा रिशी ये कह रहे हैं कि आप बात समझे आपने हरी थ्री हरी विश्णू की कुंडली जो कालपुरुश की कुंडली है वो तीन मनानी कि आपने प्रधम देशकान के प्लैनेट apo कर देने दूसरे द्रेशकान के जो राषी में उस राषी में राषी में सिकूंड करने ऊपने दिश embassy कंड़ी हैंए उस नोे में आप उस अ कॉर्प पैले करहा कि नही का ऄपको जाए करना है नहीं समझ में आ रहा है तरू सब्सक्राइब आपके तो नहीं जाना कि आपके इतने लड़ने डागी आपको मेरे क्या वोला है कहां तक आप समझे हैं वो मुझे आप समझे हैं हम समझे हैं कि द्रेशकान कुंडली समझ गया है और यह डिजीज को लेके बता रहा हूँ कि जो मैंने आपको मेश लगन की कुंडलीया बनाने की बात किया है कितनी बना लिए आपने तीन कुंडली बना लिए अब तीन कुंडलीया उसके नीचे आप अपनी द्रेशकान की बना लिए तीनों मेश के नीचे तीनों द्रेशकान की बना लिए जहां आपने प्रतम द्रेशकान की जो मेश की कुंडली बना लिए उसके नीचे अपने द्रेशकान की कुंडली बना लिए ग्रैभी सोस्पक कीजिएगा जाहां आपने दूसरी मेश लगन की कुņड़ी बनाई है जिसमें आपने सेकिन द। डिरेशकांग लिका है उसके नीचे आप दुबारा एक इसी द। कुणली को आप इसी दूरेशकांग कुणली का जो आपकी कुणली है द। तो प्रसम आपने आजो कन्या की आपने बना ली ठीक है कन्या की बना ली अब आपने क्या करना है कि आपने जो प्रथम देशकांड में जो आपके ग्रह हैं वो आप अपनी कुंडली से देखिए कौन कौन से ग्रह आपके प्रथम देशकांड में और देशकांड की कुंडली में किस राशी में पोस्ट हुए है अच्छा उसी राशी में आप पहले वाले में पोस्ट कर दें पार्थम में सिर्फ सूर्य है तो सूर्य को आंप किस pyt Ambash P नवम में पोस्ट कर दें सूर्य को तो पहले वाले में तो आपने सूर्य को नवम में कैसे कर देंगे जनाब सूर्य आपका ऐसा है सूर्य आपका द्रेशकांड गुंडली अब आप अपनी द्रेशकांड गुंडली आप डीवन क्यों देख रहे हैं द्रेशकांड गुंडली कीजिए पहले सूर्य सूर्य है अब सूर्य आप देखिए आपके दुरेशकांड कुंडली में कहां बैठा है किस राज़े में टॉरस में तो आप नाइंध वांग भूल जाएए नाइंध की अपको लात भी है टॉरस में तो मेश वाली जो आपकी कुंडली बनी है प्रसम द ऐचेंगा नाइंध आउस में नाइंध आउस में ये सर्ट कर दी जो प्रतिया सर अब इसका क्या होगा ये नाइंध आऊस में चुकि ये पोस्ट हो रहा है प्रतम द्रेशकांड का है तो आपको इना सूर्य जो है वो आपको माउट से रिलेट प्रतम द्रेशकान के अंदर है को प्राइट कर सकता तो नाइंत हाउस पे आ रहा है तो नाइंध आस प्रोब्लम कर सकता है तो इसका उसका मतलब आपको कर सकता है नियर्ट पालसी हो सकता है अच्छा कबूत हो यह वह है इंतिजार है इंतिजार का क्या मतव है अभी तक में दुआ है कि तभी तो होगा इंतिजार है अब आप कर सकते हैं आप सूरी की उपातना करके आवाइड कर सकते हैं सूरी किस चीच का करक है सूरी है कि और कि तंबाकू का कर रख के साकिना उप मैं यह निक यह निए आप तंबाकू कहाते हूंगे लेकिन अगर कभी किसी मित्र ने आप से कहा यारे चुटकी खाके देख लो तुकि आजकल जो है वो शारुख खान भी कह रहा है विमल जैसा तो आपने वो नहीं करना है क्योंकि असूर ये टोबैको का कारक है और ये आपके चुकि कालपुडश में, रोग में, दुटी भाव में बैटा है तो ये वेरी वेरी केरफूल अब आप आप इस प्रड़क्स विचानेक्टिविधी, अल्कॉहल और टोबैको विकज़ विकज़ गूँटो कॉज़ एनी प्रॉब्लम इंदी फेस एडिया उसमें फेस पेड़ और उसके भी उसमें अगर आप सुक्शुम्ता में जाएंगे तो राइट आई को ये एफेक्ट कर सकता है अब आप बताईए आप चसमा पहनते हैं क्या आपका चुक्चिंगे आप डॉक्टर ने तो आप बता सकते हैं क्या आपका माइनस एकि फ्लस है माइनस है माइनस आपका दोनों ऑई का क्या है सिलेंृडि का रही है या नॉन राइंस दोनों आई का दियर है 1.5 1.5 है तो यह ज्यालदा नहीं है लेकिन आपको यॉवाट बच्पन से कभी चोट लगी है आपके लेफ टाई में नहीं लगी है लेकिन बच्पन में जब ग्लास फिफ्ट सिफ्ट सेवंथ में थे तो सरकस में मुरगा नहीं दिखा तो साथमें क्लास से लग गया चस्मा सरकस में नहीं दिखा तो जो बंदूक छोड़ता नहीं दिखा आपको अब तो यह समझे है इतना फ़ड़ा आपको तोपा नहीं दिखा आपको इसी बात का शुकर मनाना चाहिए कि आपको सरकस दिखाई पड़ गया तो देर्ट नंबर तो जादा नहीं है लेकिन तो देर्ट नंबर तो आप वो गया होगा मुझे यकीन है कि वो थोड़ा फिगर्स के मामले में हमारे डॉक्टर विनेशील वो थोड़ा घरकी सी घेती करते हैं यह उल्टा होगा वन पॉइंट पाइब वन पाइब सब्सक्राइब तो आपको जो है राइट लेग में आपको कभी चोट लगी है राइट लेग में कोई आपको पें होता है है फीमर में या फैल्विक से नीचे हटेला से उ पर 111ते लूट nी में नी में कभी कभी नी में दोनों पैर में कभी कभी होता है तो तो सब्सक्राइब करें लेकिन वह इंतर हो तो उस चीज में हम उसको कैसे इंटिर्प्रेट करेंगे जैसे वीनस के केसे में एक प्रेट एक पूटे आपके नप तोड़ी वाइस बीट में स्टाटिक चली गई एक बार फिर रिपीट कर देज़ें सिर्स किसी भी डिविशनल चार्ट में अगर लगन लॉड एक्जॉल्सिड हो लेकिन 612 में चला जाए जो दुखिस्तान है वो दुखिस्तान ही है दुखिस्तान का मैं जाने का जो खाम्याजा है उस प्लैनेट को होगा डेफिनिटल लेकिन चुकि वो उच्छ का है तो वो 6th house में कोई भी प्राइमरी जो उस डिविशनल चार्ट से जो सब्जेक्ट आप देखना चाहरे हैं उस सब्जेक्ट विशेस में बहुत कोई स्टुबेंडस रिजल्स नहीं मिलेंगे संघर्च के बाद मिलेंगे अब यह चुकि उच्छ का है तो यह उठाएगा जरूर क्योंकि हर प्लैनेट जो है हर प्लैनेट अपने इस्टंथ के द्वारा आदमी को उपर उठाता है और खास्तौर पर डिविशनल चार्ट के अं अब आपके एक सर्जन हमारे मिस्ट सुवित नायर बोलना चाहरे थे तो इस साब आईए आप फर्मे में आईए नहीं सब मैं इसको पूरी क्लास ठीरेल हो जाएगी एक मिट पोछ लीजे कोई बाद नहीं अच्छत रहे हैं मैं जब आप मादर्राव सिंद्या जी की कुंडली पे थे तब मैंने हांट पहले रेस किया था वो पदली दुबारा कैसे हो गया मेरा ही ये डाउट आ था इस कुंडली को देखे कि अगर रिशकान को हम स्कॉर्प्यो लगन से देखे क्योंकि इनका लगन जो है वो 10 डिग्री 22 डिरेशकान में इनके उरुपा गोचा था जिसकी दशा में इनकी विट्यो हुई थी जिसका संब्ध मंगल के साथ दी है यह चीज़ पूछना चाहा था लेकिन इंटायर अचा अब मैं आपके एक बात और बता हूँ जितने भी डिविजिनल चार्ट होते हैं ना उनमें राशी तुल्य देखा जाता है आपनों को मैंने एक कॉंसेट नौमांचा की दोरान बताया था कि राशी तुल्य नौमांच बताया था तो राशी तुल्य नौमांच हमने कैसे बनाया था दीवन चार्ट का लगन पे हमने धीनाइं चार्ट के राशीगत पोजीशन को रख कि आप आप नाइए आप सब्तान्शा बनाएंगे राशी तोल्य आप जो की डेजिनेशन करता है नौमांशा के अंद की इल आप जूकी त्ट बैंचर में प्रूव होते जा रहे हैं तो आपको यह साथ में मुखाव कोंगा और मैं देख रहा हो कि यूइवे बरी सांड लॉजिकल बेस ऑफ नॉलेज वदियों राशी तुली को समधिये कैसे बनता है राशी तुली को बनाने का तरीका ये होता है दीवन का लगन दीवन के लगन में उस डिविजनल चार्ट के राशीगत प्लैनेट्स को पोस्ट कर दिया जाता है अब मैं आपके दामने ये इसमें बनेगा ये अच्छा जिए जो इन्हों ने बोला है न मैं उसी को इनको दिखा रहा हूं अब आपने राशी तो लिए अगर आपने बनाना है तो कैसे आप बनाएंगे आपने आट नुम्बर का इनका लगन है तो आपने इसको लगन को ही इस लगन पे ही आपने देखें यह सिस्टर का कारक है इनका यह वीनस और यह देखें जगड़े के भाव में आ आगे है जगड़े फजाद में तो इसका डेजिडेशन क्या बना यह अर्यामचा अर्यामचा इंड्रेशकान मतलब सस्टांचा इंडेशकान और जबकि बेहन का अगर हम मरकरी को मानें क्योंकि क्लासिकल टेक्स कह रहे हैं वीनस को मानूँ और कोई और यहाँ पर कह रहा था है यह मरकरी को मानूँगा तो मरकरी को अगर हम मानें तो तो पंचमांशा हो गया पंचमांशा और सुभाम्शा और तिकोड़ाम्शा इसके तीन डेस्ock शुबाइन के अंदर हो गया से और यह द्म मिना मतलब कर्म में एक चंदमा मैं इसलिए प्व Marsh, सुरी में होनेगे की वैसे और संसे इसलिक सोरी मतलब मां के सिंगल पैरेंट ने इनको पाला है मां जो है इनकी रानी ग्रूप में उतने पाला है और आप देखिए राहू इनका चौथे भाहों में सुखामशा हो गया तो पलिटिक्स में आके इनको सुख्विला अल्टिमेटलिग अब यह दो प्लैन्ट जोनके नामचा हैं सूर्य और यह लावामशा हैं इनके गुरू और मंगल की लाव में आगए और द्रेशकांड की लावामशा है लाव का अंच है द्रेशकांड का तो आप एक बात आप देखें कि लगन के स्वामी का लाव में आ जाना वो क्लियर कर बतात लिर्षकांड चार्ट का एक दिजकांड चार्ट का एक दसमपती एप दसमपती यह जो नहीं दोनोंका लाबाद श्याना इनके जो हैं निकाले जाते हैं उन डेजिगनेशन के राशी तुलिय त्रेशकान के अंसार उसके देजनेशन निकलेंगे उनके अंसार वो फलिप पूरा आपको देंगे यह तो आप समझ गये हैं इसमें क्या होता है कि कभी अगहर किसी के अश्यशाट में जैसे आपने कहा उनकी गया है तो थोड़ा सा पीछे करने पेבע पीछे हो जाएगा तो बहुत इंटेलिजेंट और ये एक बच्छे तीन मिनिट के नहीं है सब्सक्राइब बारा पच्छान के हो गए पैदा तो उसके होता है नाचली ये पीछे चले जाना चाहिए एक बच्छे पी हो जाना चाहिए दो डिगरी इसना टाइम पर लगेगा फोटए तरी निमिट में फरकर अगता है एक बच करतेम से करते हैं और बार प्रसाईज है एक बच करतेम से यह से फरक नहीं पड़ता है परका जाता है थाल्ड बन घुबार कोलता हूं इसका वह आ झाल थे टीन सिक आए सब्सक्राइब कर रहा हूं इनका बारा बचके छपन मिनट मैं जागे सब्सक्राइब कर देखता हूं इनका जो द्रेश खान ने चेंग्ज हो रहा है तो वाराच हपन सतरा पर रिक्षी का गुरू है तो वो भी धर उदर हो सकता है सब्सक्राइब कर देखता है तो इनको पूरे पूरे इनको रिजल्स विले जिए जिए डिग्री के होने के बावजूद भी आप देख रहे हैं तो द्रेश कांड क्या होता है द्रेश कांड में वर्गोत्तम है गुरू इस वए यह बनता है तब इनका यह गुरिक्षिक का ही द्रेश कांड बनता है इन और ठावन पर आगया देखिए इनका लगन थोड़ा सेकेंड सम्म बढ़ा सकते हैं अच्छा अच्छा तो आप उसमें देखिए इनको गुरू के पूरे फ़ल मिलें गुरू जो है ब्रहत्ता का का इस पेंशन का है संतान में पुत्र संतान का है माधर ऑस इंदिया साब का पुत्र कौन है उनके जो तिरा देखिए इस इंदिया तो एक बात बताईये एक बात बताई है डॉक्टर विनेशील की यह जो संदी के जो प्लैनेट सेंदर तो यह बिल्कुल ही मतलब यह फेल हो गया मतलब यह तो नियम ही फेल हो गया अगर इन तो मौत दे रहा है तो चपन साल की उमर में दे रहा है अच्छी आती मैं चोड़े बाला रिष्ट तो नहीं हो रहा है ना 12 साल के फेले डेर्ट हो ही जीव का कारे के जबती है सेकंड लॉट भी है ना वो तो दो लोट दे सकता हूँ बात वह बात नहीं है आपको बात को यह सबगना होगा कि जो संदी का नक्षत्र का जो ग्रह संदी के का ग्रह जिरू-जि गुरू जी एक बात नहीं समझ में आ रहा है कि थोड़ा से अजस्किया हमने कुछ सेकेंड कुछ मिनट और इनका सूर्य जो है नीच से आ गया कुम्ब का कहा गया कुम्ब का का गए कहा देख रहे हैं यह तो रहू है कुम्ब में लगन चार्ट लगन चार्ट लगन चार्ट लगन चार्ट भी सूरी यहीं बैटा हूँ था जनाब आप लोगों को मैंने बताइं नहीं कि मदर इंके फादरीड एक वी क्योंकि सूर निके छौते हो ऐस पर देता है औ asking करेंपर ना थो नहीं बादा नहीं सेर यशु र सूरी बादा आपने यहां सी इटाव आप में गागा निज के आप फाइब वाइब लें नाट अंडेस्टेंड नहीं अप इसका एक यह तरीका हो सकता है कि लोग जो है प्रश्णों को देखे आप बात समझेए विश्धी दिल्या साब बिल्कुल ठीक बात कहरे हैं क्यों कि इसमें क्या हो रहा है कि मेरे को बोलने का मौका बहुत कम बिल इससे आपको फाइदा नहीं होने वाला इक बात मैं अपको अधाने के बेसिक उस पर ही अगर आप उठारा घात करेंगे और आप मुझे बताने की कोशित करेंगे जैसे मंगला थाब ने या प्रदाब चुल्ड थाब ने वो उसको अरिथमेटिकली बता दिया मुझे समझा समझा के और कंफ्यूज करने की कोशित की पूरा को करना पड़ा कि इससे को मसलब नहीं बनता है और यह प्रूब करना पड़ा है कि I know more than you know अब बताई नहीं मेले किसनी बड़ी दुबादागी बात हो गया तो है आज आज आप शकने इसले है इसले सब हुरह मतै है मैंद यह साडे नो साडे दात है mirror अजूद आपको प्रेष्ट्ण के उस तर देने के लिए तो आप लोग वो क्यों नहीं मानते हैं, आप चाड़े नहीं से साड़े दस की बीच में पूछे, मैं तो कह रहा हूँ कि मेरे स्टेमना है, मैं आपके पास में एक गंटे के लिए बैटा हूँ, आप उससे question answers पूछ ली जगा, अब आप लोग की आदत क्या हो गई, कि कोई इस इसका साफ सा मतलब यह निकलता है, आप यह पूछ करने कोशे करें, कि मैं ज़्यादा जानता हूँ, अगर यह ज़्यादा है, पर इस वीडियो को आप कल देखेंगे तो आप लोगो खुद शरम आईजी इस बात पे कि आपने मुझे बोलने का बहुत कम मुखा दिया है खुद ही आप जादा बोले क्या हुआ है कि आपने बोला है वह अनर्गल बोल दिया फिर मुझे वह आपको क्लिरफाई करना पड़ा क्योंकि वट्यू स्पीक इस वहां पर बिल्कुल रेलेवंट पॉइंट नहीं था उसका कोई मतलब ही नहीं हुंता है आप उसे गुरुप में डाल दीजेगा मुझे अगर आप कोई कहीं से भी इस पर से कोई पॉइंट निकाल के ला सकते हैं भावाद भावाम म्याई के अंतरगर पताव आप यह सुझे मैं एक्स्टेंसिबली पड़ावा अदमी हुं मतलब मेरे इतना जवर्दस एक्स्पी इस में एक वावाम एंड़ाव दिकने क्न जवर्चिंटॉप घर पाराके लिए और आप इस एक टुछवराव जबडाव पॉट आप रिए आप लिए टार्ड मेरे एकुम एप टावाट ओ से काई अवर्वा आप यह आप ऑंड था करें सवार्यार पीज़ निए तो मुन देखिजे ऐसा है एक सिंबल दिवात है तो कभी भी ना जेज्मेंटल एक सिंगलर चीछ पर कल की ग्लास में अच्छा लगा था अब एक सिंगलर चीछ पर आज जो है ना सभी को मैसेज क्लियर हो गया है अब मैं कल से क्या करूंगा कि कोई प्रश्न आपने पूछना होगा व आप लोग साड़े नो बजे से नेक्स लाफ से साड़े नो से साड़े तास की बीचों मेरे पास पर एक तरीका है जैसे मैं आपको मुट कर सकता हूं यू कांट अन्मुट यूरसल तो वह मैं आपको पहले पढ़ा दूँगा पढ़ाने के बाद मैं रुका रहूंगा एक साड़े नो बजे हमारा एक्जिट टाइम होता है लेडी इसको अपना खाना भी बनाना होता दूसरा कम करना होता साड़े नो पर जा सकती है लेकिन उनको रीचुकी वीडियो मिल जाएगा तो सिल्थ यह बीन पर थी-फॉर्थ अप टाइम बी तो को इसी कुस्राब्लम की इसको उसके आगे का जो नोट मैंने आपनों को वेज़ा है उसमें क्या है वह मैं आपको बताए तो उसके अंदर जो बाते बताई गई है वह बाते यह हैं कि हैंあ वह में यह समयानी की कोशित की है मद्वेद यह है वो जो यह कहता है कि हमारे सिजगें अनुसमें सार और मेरे सारी सारी सेज और व्रेकाराशड की बात को दे ते उनमे I मॉप्रिषी पारिशुयर्ट की बात को आपरत्यूक्ता ने हैं कि डिविजनल चार्ट में ग्रहों की बलाबल को या उसकी स्टन्स को देखने के लिए हम देखते हैं तो मेतलोजी यह होने चाहिए कि डीवन चाहिए और कोई भी डिविजनल चाहिए इन टेंडम के साथ में पढ़ा जाना चाहिए कि एक तो इसमें इंपॉर्टन है दूसरा इसके अंदर आपका डीवन का लगना लॉड इंपॉर्टन है दूसरा नौमांच पती नौमांच को सेकिन और और ऑफ राशी उसको विश्वाबल दिया गया है और तीसे नंबर पर दिरिश्कान क को दिया गया है तो हर डिविजनल चार्ट में वो कहते हैं कि नौमांच पती की पोजिशन को देखो फिर नों का डिविजनल चार्ट से आने वाले गुड और बैट लोग बोल सकते हैं साड़े नौ के बाद लिखने की उस समय लिखके रख लें उस समय रिखके रख लें लें क्या होता है तो मैं रिक्वेस्ट यह करूँगा कि वह अपने पास पीस पीसों पेपर में लिख लें और बिट्वीन 930 इं 1030 पूंच लें तो कि आपका जो जैस लोगों को लिखने के लिए बोलूँगा अपने ही कॉपी में मुझे उन प्रश्णों को पूछ लें अच्छा अब बैक तो पॉइंट उसमें क्या है कि कौन से कॉंपोनेंट्स जो हैं की कॉंपोनेंट्स हैं चार्ट में अध्यन करने के लिए एक तो आपका डीवन का आपको सुख मिलेगा या दुख मिलेगा या आप कंसर्ण होंगे जैसे कि उसका एक इसे समंदित आपको अच्छे प्रणाम नहीं मिलेंगे जैसे माधरास इंदिया के देशकांड में चंद्रमा आप देख रहे हैं कि वो फसावा है तो सिब्लिंग्स को लेके उनको डिस् अगर यही चीज उनके द्वाजशांता में होता ही तो मातबटा को लेके दुख देता तो जिस भी डिविज़ाट का जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट में आप कितने सैटिस्पाइट होंगे वो चंद्रमा की मिडिवकर इस्टिती को बताएगा सैटिस्पैक्शन के ले सब्जेक्ट में आदमी को बहुत हर्शत बनाएगा इसके बाद पहला जो कॉंपोनेंट था वो था डीवन का लगना लॉड दूसरा जो कॉंपोनेंट था वो चंद्रमा चौहता कॉंपोनेंट है प्रतेग डिविज़ाट का एक कारक्त प्लैनिट है जैसे कि द्रेशकान का मंगल चोटे भाई बहन होता है चोटे भाई का और गुरु बड़े भाई का और चुक्र बहन का का रख है तो वह कारक्त ग्रहूं की स्थितियों को देखा जाता है उसी तरीके साथ दश्माल सा के चार कारक है सूरियां पावर का का रख और जो शनी है वो पे पैकेट यह वेल्थ की सिचुविशन को बताता है इस तरीके से यह कारक है वहां वंगल उस पर एक्जिकेटिव पावर और अथरटी को बताता है तो जो भी कारक है जिस चार्ट के उन कारक की पोजिशन को देखा जाता है कि वह कितना अच्छे सपोजिंग यहां पे दस्मांशा के अंदर में दूरी जो पावर का कारक है अगर खराब हो जाए तो आदमी एंपावर नहीं होगा मतलब उसको पावर नहीं मिलेगी चाहे वो कितना भी बड़ा अपसर हो जाएगा लेकिन उसके माधध ही रूल को चलाएंगे ऐसा कई बार आपने दिखा है और सबसे आदम सम्मानित हमारे प्राइमिस्टर है लेकिन आप देखे कि सुनिया जी चाहे किसी की वैसे परिटिक्स में हम नहीं जाएंगे लेकिन किसी ना किसी वज़ए से आप उनको सब्सक्राइब नहीं देख पाए वो जो है अपने मिनिस्टर्स को नहीं रोप पाए नहीं चेक कर पाए जो गलत काम कर रहे जो है जो काम होता है तो यह पूरा अधिकार होता है मिनिस्टर्स को बोलने का जैसे मोधी जी जी बोलते हैं वह काम जोनी करता उसको और दिया दूसरे को रखिए तो एक डर क्या माहौल बनाते है तो यह मंगल जो है उनका वीक होग सब्सक्राइब कर दोड़ा वीग होगा क्योंकि उनके मैलेजमेंट की एक्टिमन को दिठाता है क्योंकि उन्हों सब्सक्राइब कर दो यह कारक वाली बात है अभी पॉइंट नमबर फॉर हो गया कि आपने प्रतेख डिविजनल चार्ट जब आपको पढ़ाए जाएंगे तो उनके कारक की पोजिशन को आपने उस डिविजनल चार्ट के अंदर देखनी है अब उसके बाद नेक्स पॉइं लॉड है वो एक बहुत बड़ा कॉंपोनेंट है उसकी स्टिटी को इस डिविजनल चार्ट में बहुत आवशक है जैसे कहने का मतलब है आपके डिटेन के कारक आपको मालूम किल गया इतनी लेकिन आपको अपना अपनी कुंडली का टेंथ हाउस का एक्स्टिंशन है तो सफिर क्या होगा वो भी आपके उस पर्टिक्लिर डियटर्ड को लेकर आपको विजिक्रट में अच्हें बटीधियू में नहीं राएगे अब इसके अलावा जो नेघ्स कॉंप्टेंट होता है वो डिविजनल चार्ट का लगना तो डिविनल चार्ट का लगना अगर अच है इसके रावा राशी कर और भावगत इन इस्थित्यों के नहीं दो प्लैनेट बैठता है तो अच्छा या दोनू ही अच्छा बैठेगा तराशी में बीच्छा बैठ या वह अच्छा वैडिया लेकिन आपको एक बात को याद रकर आ चार्ट के लिए कि अगर वो भावगत अच्छा है और राशी गहत भी अच्छा है लेकिन राशी गहत ज्यादा अच्छा है और भावगत कम अच्छा है तो इसके प्रभाव कम हो जाएंगे लेकिन भावगत ज़ादा राचीगत थोड़ा पाम है हंनि मिघ्द्ी Prophet financially सब्सक्राइब कुछ है इसके बाद एक डुर्सकूर कहा था उनलय औरम तो यह जो आपका था इसका मैं आपको इसका आंसर यह लास में इसलिए इसको इंग्रूट कर दिया ताकि आपको प्रश्न का उत्तर मिल जाए अब और आपका बिलकुल कहना ठीक है जब हम इंट्रोटेक्टरी क्लास दे रहे हैं जब हम बता रहे हैं इस बात को जानना कि किस डिविजनर चार्ट से कितनी धेर सारी चीज़ां आप देख सकते हैं तो मैं आपके सामने यह स्कीन इसने में ऐसमी स्काट होता है चैसी तुल्की इसे दसवरगा मत क्यों इंट्रूटड किया है जैसे मैंने आपको बताए कि जो दस्वरगा जितने भी दसवर्गा चार्ट निसते इन समय विद्य लगना चार्ट या राशी चाल राशी चाल और अजर्ण च्राट निटल चाड यह को इसका लेवट है विए QUE वियुका मिलेंगे विघृत का मतल्य होता ये अचानक आने वाले धंसमपत्थि पिताजी ने ने को में न हमारी सुसाइटी में भाईयों में ही बटवारा हो जाता है तिंचिन करो लेकिन अब प्रिदाजी ने का नहीं मैं गायतरी जी को भी दूंगा यह मेरी बेटी है तो दो करोड सब्सको दो-दो करोड दे दिये तो यह आपके लिए क्या बोला जाएगा विंट फॉल होता है जो अच प्रों के बीच में से आए हैं हम वन अव दिप्तर हैं क्या इस परवार के यहां वेटी इस में से आए है यह हम भगवानों की ट्रेडी से आये तो इस पकासे डी-टू चार्ट से यह अहुरा चार्ट से इतनी चीज़ा देखती आती है फिर आता है द्रेशकाण या डिकने होता है तो यह करेज के लिए देखा जाता है इसी विकार से डिजीजेस के लिए अभी आपको दिखाए रोग के लिए देखा जाता है इसको देखा जाता है उससे एक खर्द रिश्कार बोला जाता है इसी प्रकार से सिब्लिंग्स के लिए आपके बाइबेनों के लिए देखा जाता है उसका चौते नमबर पर आथा सब्ताशा बीजसेबं यह वांसेवं राची होती है प्याजिक रीर के लिए इसकी दिखा जाता है वह उनकी कि आपको तब तांशा चार्ट से पता चलता है कि आप बच्चों के कितना पैरेंटल केर करते हैं लेकिन इसमें आप टू-इंफ्रो मांदी तो इंफ्रो का मतलब है कैसे बहुत से योग की बच्चे हैं जो में जाके अपने माता-पिता को वहां बुला लेते हैं तो इस अब D7 चार्ट आपका सब्सांचा बताएगा आया फिर पांच वहां नौमांचा नौमांचा डी नाइन है जो कि वन नाइंट अपे साइन को एक बटे नौ किया गया है नौ से भाग दिया गया है तो तीन डिग्री 20 मिनिट का एक साइन होता है यह मेराइटल लाइ उसकी अपनी नौक्री और उसका अपना दन इसी पिकार से उसके अच्छे होने और बुरे होने का दिखाई पड़ते हैं तो उसमें सेपरेशन फाइट फ्रिक्शन लीगल वगरा वह भी नौमांचा चार्ट बताता है अब छटे नमबर पर आता है दश्मांसा क्योंकि D10 ह जो आपके रोजगार को बताता है वो कि आपके बड़े लेवल के उनकारेंगे कैयरियर में एक तरेशन होगा लेवल चुप करते हैं अपने के बीडिय वह सब बातों को बिटेन चार्ट आपका बताता है फिर आता है तरुम शांसा चार्ट साथ वो नमबर पर बोलते हैं होता है यहां सब mortal होता है जिसमें नेगेटिव गटता है रे जिवन में होती है वह सो होते हैं मेजरी परी होंगे होगे इसके अलावा यही रिमचांसा चार्ट आपके और बीहवियर को भी बताता है यानि जैसे आप मैंने आपको बताया कि दरेश्टांट चार्ट से भी आपको भावों का बल और गणों का बल और एक आदमी के बीहवियर के बारे में पता चलता है क्योंकि यह प्रदम हाउस को भी दिखाता है इसी विकार से एक आदमी का जो एक्शल भी होता है जब मैं आपनों को पढ़ा हूंगा तो आपनों को बहुत इंक्लूसिव वे में आपको बहुत ही पेनिटेटिव में आपको समझ में आ जाएगा कि इतनी धेरतारी चीज़ें इस ते निकलती है इसके बा इसी परकार से सोट सामसा चार्ट आपके वेहिकल्स की पूलिशन दिखाएगा कि आपको बीमर औडी वगर मिलेगा के मिलेगी प्रिम मिलेगी मर्सिडीज में चोठी गाड़ियां मिलेगी लेकन इसी पूर सीकसी टे उसके लास्ट टैंप चर्ट है वह सस्तियांशा और के ठरहों के संथ कि यानि कि जुर्भा होजा जाते हैं कुछ मिनिट की वासले से वह निर्णे किया जाता है और दूसर नाधियांच्छा के दोरा लिड़ने किया जाता है जो दी वन फिफ्टी है वन बाई वन फिफ्टी इन दोरों को देखके हम जो है ट्विन भर्थ को एक लिए तो इस परकार से मैंने जितना भी लिखावा है उसका सारा मैंने आपको जिस पता दिए इसको आप लिखने पर आते हैं तो आप को मालू है जब कोई वैक्ति परड़ा होता है तो उस समय आप तो सामने होते नहीं तो कोई भी चीज उससे चूट ना जाए अगर उसके दमाग में कोई किसी प्रकार करें प्रशन आए तो मेरा लिखने का तरीका हमेशा बहुत आइली डिस्क्रिप्टिब रहता है कि ताकि क मैं आपनों के साथ बात कर रहा हूं साथ बच्के पंदर मेरेट के बाद दस बड़े तक मैं काफी मेहनत कर चुका हूं और अब हमारा आगे का जो नियम होगा वो प्रदीब दिल्दा साब ने जैसे बताया है उसी तरह से चलेंगे मैं अपनी वोकल कोड को रेस्ट देने का जिसना मैं फील करूँगा उस समय मैं आपनों को अन्यूट कर दूँगा वो चाहे पहले पढ़ाओ पे हो जाए दूसरे पढ़ाओ पे हो जाए लेकिन हम कोशित कि करेंगे कि जो ज्यादा ता प्रशन आंसर हम 930 से 1030 के बीच में उस समय मैं आपनों को अन्यूट कर दूँगा आपके प्रशन रोगाओ तो आपनों को प्रणाम करते हुए मैं आज के लिए आपनों से यह कहूंगा कि अगर हमारे एक व्यक्ति को भी अगर स्टूडेंट को अच्छा ना लगा हो तो आप समझे यह मेरे लिए बहुत दु मैं प्रणाम करता हूं और मैं को आपको बातकाटा नाइट था और रिखनार के लागा में रह दो अच्छा जै हमतार था अपनों की मेरे साहट रही टत दुरृ आप मैं ल्कार्द प्रणाम परनाम करता हून और मैं फेत जह आप करसे बूनाईट शल्स अब्सेगिक एलनि